Hello everyone, welcome to Brahmi academy. आज हम देखने वाले हैं यूनिट 8 जो आपका करंट अफेयर है उसके एमसीक्यूज। इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज रहेंगे हमेशा की तरह, साथ ही साथ हम ट्रिक के माध्यम से सारी चीजें याद भी करते हुए चलेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो आपका क्वेश्चन है वो है वर्तमान में नाटो में कुल 32 सदस्य हैं। Currently there are total 32 members in NATO. दूसरा सबसे अंतिम में शामिल होने वाला सदस्य फिनलैंड है। The last member to join NATO is Finland. तो आपको बताना है इसमें से सत्य कथन कौन सा है। अब ये याद रखिएगा कि नाटो जो है आपका काफी ज्यादा न्यूज में बना रहता है जब से आपका यूक्रेन रशिया वार चालू हुआ था। ठीक है, यूक्रेन रशिया वार जो है जब से चालू हुआ था तब से आपका नाटो काफी न्यूज में है, तो इसके बारे में याद रखिएगा। आपका जो नाटो है वो बना ही यूएसएसआर के खिलाफ था या कहिए रशिया के खिलाफ बनाया गया था, आज के रशिया के खिलाफ। तो इसमें आपका जो जितने भी देश हैं जो शामिल हो गए हैं वो ये रहता है कि अपना मिलिट्री अलायंस बना के रखते हैं। रशिया के खिलाफ जो है इसके पहले मतलब आप ये मान के चलिए कि 2023 तक, जब तक कि फिनलैंड ऐड नहीं हुआ था, 2023 के स्टार्टिंग में आप मान के चलिए या 2022 ले लीजिए, 2022 तक इसमें 30 मेंबर थे। ठीक है, बहुत लंबे टाइम तक इसमें कोई भी मेंबर जो है वो ऐड नहीं हुआ था। 2022 तक 30 मेंबर चल रहे थे, लेकिन जैसे ही यूक्रेन ने इंटरेस्ट दिखाया तो रशिया ने फिर वॉर कर लिया कि ये नाटो में ऐड हुआ जा रहा है। उस चक्कर में आप देखेंगे कि 2023 में एक मेंबर ऐड हुआ, 2023 में तो थर्टी फर्स्ट मेंबर हुआ, ये था आपका फिनलैंड। ये वही फिनलैंड है जो आप देखेंगे कि हमेशा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स और आपका हैप्पीनेस इंडेक्स इन सब में टॉप करता है। तो ये आपका फिनलैंड था, ठीक है, नॉर्डिक कंपनी कंट्री आपकी। फिर उसके अलावा 2024 24 में अभी एक नया ऐड हो गया है, वो है आपका थर्टी सेकेंड, थर्टी सेकेंड नंबर पे हो गया है स्वीडन। सत्य कथन बताना है आपको। 32 सदस्य हैं, बिल्कुल सही है। अंतिम सदस्य फिनलैंड है, ये गलत है। कौन सा है सबसे लास्ट में अभी 2024 में ऐड हुआ है, ये है आपका स्वीडन। तो सत्य कथन है केवल एक, ठीक है। स्वीडन फिनलैंड अभी नए ऐड हुए हैं। टोटल नंबर ऑफ जो आपके सदस्य हैं मेंबर्स नाटो में वो कितने हो गए हैं, 32, याद रखिएगा। फिर जस्टिस अजय माणिक राव खानविलकर देश के नए लोकपाल बनाए गए। Justice Ajay Manik Rao Khanwilkar has been made the new Lokpal of the country. फिर 2013 से 2016 के मध्य मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के जज भी रहे हैं। He was also a जज of Madhya Pradesh high court between 2013 and 16। आपको मैंने पहले भी बताया है कि आप जब मध्य प्रदेश के क्वेश्चंस देखेंगे आपके प्रीलिम्स में तो आप पाएंगे बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन रहते हैं जो आपके फैक्ट बेस अगर रहते हैं तो उसमें ऑप्शन काफी इजी दिया होता है, या फिर आपका जो फैक्ट है वो कभी गलत नहीं होता, सिंपल से कोई चीज गलत किया होता है। तो ऐसे ही अगर आपको ये पता है कि अजय मानिकराव खानविलकर हमारे यहाँ के नए लोकपाल बनाए गए हैं, तो ये बिल्कुल आपको, ये आपको पता है तो ये बिल्कुल सही है। वो आपको लगेगा 2013 से 2016 तक थे मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में या नहीं थे, तो यहाँ पे दिमाग नहीं लगाना, दिमाग आपको लगाना है मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के जज भी रहे हैं, तो ये गलत है आपका, जज नहीं रहे हैं, ये चीफ जस्टिस रहे हैं, मतलब मुख्य न्यायाधीश रहे हैं, मुख्य न्यायाधीश। तो यहाँ पे हम सिर्फ बात कर रहे हैं हाई कोर्ट के जज रहे हैं, जज ऑफ मध्य प्रदेश, तो ये गलत हो गया। ये क्या रहे हैं? चीफ जस्टिस रहे हैं, chief justice of Madhya Pradesh. ठीक है, तो मैंने आपको पहले भी बताया, आप मतलब मेरी बातों पर भरोसा मत करिए, आप खुद जाइए प्रीवियस ईयर के जितना भी क्वेश्चन है वो पेपर आप क्वेश्चन पेपर उठा के देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो आपके पुराने ईयर के जितने भी क्वेश्चन है वहां पे जो फैक्ट आए हुए हैं तो फैक्ट बहुत ही कम गलत करता है, है ना। ऐसे फैक्ट जो आपको मतलब ऐसा लगेगा कि यार बहुत डिटेल फैक्ट था, तो कभी वो फैक्ट ना गलत नहीं करता, आपको गलत कोई सिंपल चीज करेगा जो आपको पता होनी चाहिए। जैसे यहाँ पे 2013 से 16 ये गलत नहीं है, यहाँ पे गलत है कि ये जज नहीं थे, ये क्या थे, ये चीफ जस्टिस थे मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में। ठीक है, 2013 से 16 तक। अब क्या बनाए गए हैं, फिर इसके बाद ये जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में, उसके बाद अब बनाए गए हैं ये लोकपाल आपके भारत के। ठीक है, असत्य कथन बताना है तो ये हो गया केवल दो, तो केवल दो आपका क्या हो गया, असत्य कथन हो गया। याद कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे खानविलकर का आप खान उठा सकते हैं, खानविलकर, ठीक है, माणिक राव खानविलकर मतलब मणि की खान थी, मणि की खान थी। अब किसी के पास अगर मणि की खान होती है, मणि इकट्ठा करके खान बना के रखते हैं, तो फिर वहां पे क्या होता है, लोकपाल का छापा पड़ता है। तो लोकपाल जो है वो छापा मारेगा जहां भी लोगों ने मणि की खान बना के रखी होगी अपने घर में। ठीक है, तो हम करप्शन की बात करें यहाँ पे, मणि, मणि और खान से आप रिलेट कर सकते हैं लोकपाल को। ठीक है, मणि इकट्ठा करके रखिए, खान बना के रखा है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, लोकपाल का छापा मरे, मतलब मारा जाएगा। इसके अलावा 2013 से 16, ये जरूरी नहीं है कितना डिटेल में क्वेश्चन है कि कब से कब तक थे, बस ये जरूर याद रखिएगा कि ये मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश थे, ठीक है, चीफ जस्टिस थे, ये जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, इजराइल देश की स्थापना 1948 में हुई थी। The country of Israel was established in 1948। यह भूमध्य सागर के साथ सीमा साझा करता है। It share borders with the Mediterranean Sea. सत्य कथन बताना है, आपको भी पता है ये भी एक दूसरी कंट्री है जो वॉर के मतलब वॉर के कारण अभी बहुत ज्यादा न्यूज में बनी हुई है। पहले इजराइल पैलेस्टीन वॉर चल रहा था, अभी इजराइल का ईरान के साथ चल रहा है युद्ध। तो यहाँ पे इजराइल की स्थापना 1948 में हुई थी, बिल्कुल सही है। ये भूमध्य सागर के साथ सीमा साझा करता है मेडिटेरेनियन सी के साथ, ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे सत्य कथन हो गया एक और दो। स्थापना कब हुई है, तो ये हुई है 1948 में, मतलब हमारे आजाद होने के जस्ट अगले साल इजराइल आपका बनता है, 1948 में बनता है। साथ ही साथ ये याद रखिएगा कि भूमध्य सागर मेडिटेरेनियन सी के साथ सीमा साझा कर। फिर सेवा की पहली महिला सूबेदार प्रीति रजक को बनाया गया है। Preeti Rajak has been made the first women Subedar of the service. से ये सेवा नहीं है, एक्चुअली सेना है, ये सेना में बनाया गया है, मतलब यहाँ पे हम आर्मी की बात करें तो सेना में पहली महिला सूबेदार है हमारी प्रीति रजक जी। और ये याद रखिएगा पहली महिला सूबेदार है ना, इन्होंने चीन में आयोजित एशियाई गेम्स में ट्रैप शूटिंग में स्वर्ण पदक जीता था। She won the gold medal in trap shooting in the Asian Games held in China. तो आपको बताना है इसमें से सत्य कथन कौन सा है। पहला वाला जो है प्रीति रजक जी बनाई गई है पहली सूबेदार, पहली महिला सूबेदार, वो बिल्कुल सही है, ठीक है, तो ये आपका बिल्कुल सही है, पहली महिला सूबेदार। दूसरा जो है कि चीन में अभी जो आयोजित हुआ था एशियन गेम्स, उसमें ट्रैप शूटिंग में, याद रखिएगा किसमें, ट्रैप शूटिंग में इन्हें स्वर्ण नहीं मिला है, इन्हें मिला है रजत पदक। रजत पदक मतलब आपका सिल्वर, गोल्ड ना मिलके सिल्वर मिला है। रिलेट कैसे कर सकते हैं, प्रीति रजक का, रजक का आप रजत से कर सकते हैं, रजक जी को रजत मिला है एशियन गेम्स में और आर्मी में है तो इसीलिए आर्मी में है तो किससे रिलेटेड होंगी आपकी, शूटिंग से रिलेटेड होंगी, ठीक है, आर्मी में है तो शूटिंग से रिलेटेड होंगी। तो प्रीति रजक, रजक जी, रजक जी जो हैं उनको रजत पदक मिला है एशियन गेम्स में, किस चीज के लिए, शूटिंग के लिए। शूटिंग के लिए क्यों, क्योंकि आर्मी में है वो और पहली महिला सूबेदार है, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। असत्य कथन बताना है तो ये हो गया आपका केवल दो, रजक जी रजत पदक एशियन गेम्स शूटिंग में मिला है, ये भी याद रखिएगा किस चीज के लिए मिला है इन्हें, शूटिंग के लिए मिला है, ठीक है, और पहली महिला सूबेदार, ये भी याद रखिएगा। फिर दक्षिण अमेरिकी किस्म के क्विनोवा की फसल मंदसौर में बोई जा रही है। South American variety of quinoa crop is being sown in Mandsaur. Japan तकनीक से मोतियों की खेती रतलाम जिले में की जा रही है। Ratlam district use Japanese technology to grow pearl, ठीक है, ये आपका क्वेश्चन आधा अधूरा रह गया। तो यहाँ पे याद रखिएगा कि यहाँ पे हम मोतियों की खेती कर रहे हैं। अच्छा, जापान में आपको पता है कि मोतियों की खेती बहुत ज्यादा होती है, है ना, तो उससे हम क्या कर रहे हैं, रतलाम में कर रहे हैं मोतियों की खेती जापान टेक्निक से। इसके अलावा दक्षिण अमेरिका में आपको क्विनोवा जो है ये आपका एक फसल है जो मतलब सुपर क्रॉप भी कहलाती है, सुपर क्रॉप भी कहलाती है, काफी ज्यादा पौष्टिक होती है, आयरन कैल्शियम रिच होता है, काफी ज्यादा इसकी डिमांड है इंटरनेशनल मार्केट में। तो हम यहाँ पे दक्षिण अमेरिकी जो किस्म है, दक्षिण अमेरिकन वैरायटी की क्विनोवा जो क्रॉप है वो कहाँ उगा रहे हैं, मंदसौर में उगा रहे हैं। आपको बताना है सत्य कथन, ये दोनों आपके सत्य कथन हैं। दक्षिण अमेरिकी क्विनोवा याद रखिएगा, जब हम क्विनोवा की बात करते हैं, ठीक है, यहाँ पे या फिर इनोवा भी कर सकते हैं, इनोवा, तो इनोवा किससे रिलेटेड है, आपके मंदसौर से रिलेटेड है, ठीक है, जो आपके मंद है, मंदसौर का हम मंद बनाते हैं तो मंद जो है उनको हम क्विनोवा खिलाते हैं। क्विनोवा नहीं याद हो रहा तो फिर कर लीजिए आप इनोवा, कि हम जो मंद लोग हैं उनको इनोवा से घुमाने ले जाते हैं, ठीक है, खेती वगैरह दिखाने ले जाते हैं इनोवा में बैठा के, जिससे खेती भी आपका रिलेटेड है। तो मंद लोगों को हम इनोवा में बैठाकर खेती वगैरह दिखाने ले जाते हैं। उसके अलावा मोतियों की खेती कर रहे हैं, मोतियों की खेती कर रहे हैं हम रतलाम में। रतलाम का हम बनाते हैं रात, तो रात में हम क्या करते हैं, रात में ही हमेशा हम मोती वगैरह चुनने जाते हैं जब जाते हैं तो। तो मोती लेने जाते हैं रात में, ये भी याद रखिएगा। अब जापान की तकनीक से है तो ये आपको याद रहेगा। अगर एक दो बार आप सोचें कि जापान आपका पूरा आइलैंड है, वहाँ पे मोतियाँ सीधी बात है आपको आसानी से मिल जाएँगी समुद्र वाले एरिया में, तो यहाँ पे हम जापान टेक्निक से मोतियाँ कर रहे हैं अपने यहाँ खेती रतलाम में, तो रात को हम मोती वगैरह लेने जाते हैं, ठीक है। या फिर ऐसा मान लीजिए कि जो ओस की बूंदें हैं जो आपकी मोतियों जैसे दिखती हैं, तो वो रात को मोतियों जैसी ही ओस की बूंदें रहती हैं। कुछ भी चाहे आप रिलेट कर सकते हैं। सत्य कथन हो गया आपका एक और दो दोनों। मोती लेने रात को जा रहे हैं, मंद लोगों को इनोवा में बैठाकर हम खेती घुमाने ले जा रहे हैं, तो ये हो गया क्विनोवा। काफी ज्यादा पौष्टिक ये आपका होता है। और आपको ये, ये चीज भी दिखा रहा है कि आपके मध्य प्रदेश में कैसे हम बहुत सारी जो अलग-अलग किस्म की कृषि है, एग्रीकल्चर है, एग्रीकल्चर को हम कितने अच्छे तरीके से प्रमोट कर रहे हैं। आपको भी पता है कि एग्रीकल्चर जो है मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा अगर हम कोई चीज विकसित कर सकते हैं तो वो है एग्रीकल्चर। तो इसलिए हम इंटरनेशनल मार्केट में भी जिस चीज की डिमांड है, जो अलग-अलग फसलें हैं, अलग-अलग जैसे खेती है, मोतियों की खेती, वो भी हम आपके मध्य प्रदेश में प्रमोट कर रहे हैं, ठीक है। ये चीज आपके मेंस में भी आप यूज कर सकते हैं। फिर भारतीय मृदा विज्ञान सोसाइटी, यहाँ पे I triple S का सतासीवां वार्षिक सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? Where was the eighty seventh annual conference of the Indian Soil Science Society held? तो याद रखना है Indian soil science society ये कहाँ पे हुआ था। तो ऐसे क्वेश्चन आप देखेंगे प्रीवियस ईयर में पूछे जाते हैं, कौन सा उत्सव, कौन सा सम्मेलन कहाँ पे हुआ था। एक से दो क्वेश्चन ऐसे आते हैं, याद रखिएगा। ये कहाँ हुआ था? ये भोपाल में आयोजित हुआ था। भोपाल में अपना सीएम हाउस है, ये भोपाल में आपका कोई अगर फ्रेंड है आप उससे रिलेट कर सकते हैं। तो भोपाल में सीएम ने क्या किया, जो आपके सीएम है यादव जी, तो मोहन यादव जी ने क्या किया, यहाँ पे आपके सोसाइटी साइंस मतलब सॉइल के लिए, मिट्टी के लिए काफी अच्छा काम किया। तो मिट्टी को बहुत अच्छा करने के लिए मोहन यादव जी ने मिट्टी के लिए, आपको मोहन यादव जी अगर नहीं भी हो, शिवराज सिंह चौहान ही अगर याद हो रहे हैं तो आप देख, आपने देखा होगा फोटोज वगैरह में कि वो डेली क्या है पौधा एक आ, मतलब लगाते थे, प्लांटेशन करते थे डेली एक। तो आप उससे भी सोच सकते हैं कि शिवराज जी इसलिए भी प्लांट वगैरह लगाते थे जिससे हमारे यहाँ की मिट्टी अच्छी हो सके। तो आपका हो जाएगा Indian soil science society Bhopal में आयोजित किया गया था, ठीक है। तो शिवराज सिंह ने ही करवाया था आपके Indian soil science society Bhopal में, सॉइल को अच्छा करने के लिए। फिर 1-2 मार्च 2024 को मध्य प्रदेश में investor summit regional industry conclave का आयोजन कहाँ किया गया था? Where was the investor summit regional industry conclave organised in Madhya Pradesh?
on 1 to March 2024। तो आपको पता है इन्वेस्टर समिट जब हम पहले देखते थे तो मैक्सिमम आपके इंदौर में होता था, एक बार आपके एक दो बार भोपाल में भी हुआ है। लेकिन जैसे ही हमारे सीएम चेंज हो गया तो मोहन यादव जी ने अपने इलाके में करवाया। कहाँ करवाया? ये करवाया उज्जैन में। तो याद रखिएगा उज्जैन में महाकाल जी के यहाँ हमने क्या करवाया? इन्वेस्टर समिट, ठीक है। तो इस बार 2024 का ये भी याद रखिएगा, 2024 की बात करें तो 2024 में जो इन्वेस्टर हैं, इन्वेस्टर, इन्वेस्टर कहाँ घूमने गए थे? महाकाल घूमने गए थे। तो इन्वेस्टर ने कहा कि पहले महाकाल घुमा दो, उसके बाद इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। तो 2024 में जो इन्वेस्टर आए वो कहाँ घूमने गए थे? महाकाल। या आप मोहन यादव जी से भी रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका, अ, इन्वेस्टर समिट। फिर पार्वती काली सिंध चंबल आईआरसीपी लिंक परियोजना के लिए किसके किसके मध्य समझौता हुआ है? Between whom has an agreement been signed for the Parvati Kali Sindh Chambal ERCP link project. जो आपका ये ईआरसीपी है, ये है ईस्टर्न राजस्थान कनाल प्रोजेक्ट। मतलब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, ईस्टर्न राजस्थान में कनाल प्रोजेक्ट स्टैब्लिश कर रहे हैं। तो ईस्टर्न राजस्थान में भी आपके जो पानी की कमी है उसकी पूर्ति की जा सके। आपको पता है पहला जो हमने रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट है वो स्टार्ट किया था केन बेतवा वाला। अभी दूसरा जो है वो है आपका यहाँ पे एग्रीमेंट हो गया है पार्वती काली सिंध और चंबल के बीच कि ये जो पूरा इलाका है इन सारी नदियों का जो एक्स्ट्रा पानी है वो हम ईस्टर्न जो आपका राजस्थान है जहाँ पे काफी ज्यादा सूखा पड़ता है वहां ले जाएंगे। तो यहाँ पे किसके किसके बीच एग्रीमेंट हुआ है? मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, केंद्र सरकार। तो याद रखिएगा ये मध्य प्रदेश, राजस्थान और केंद्र सरकार। तो आपका 1 2 4 इन तीनों के बाद मंथ जो क्या है एग्रीमेंट हुआ है कि ये तीनों आपस में काम करके, आपको भी पता है कि जब हम बात करें आपके यहाँ पे चंबल वाले इलाके की तो ये राजस्थान वाला इलाका हो गया, फिर पार्वती और काली सिंध जस्ट बगल से ही निकलती है आपके चंबल से, जैसे काली सिंध हो गया, देवास, पार्वती, सीहोर, तो ये सब निकल के जाते हैं और राजस्थान वाले इलाके में जाते हैं। तो इन सारी नदियों का जो हम पानी है वो ले जा रहे हैं ईस्टर्न वाले इलाके में जो एक्स्ट्रा पानी है। तो एग्रीमेंट हो रखा है मध्य प्रदेश, राजस्थान और केंद्र सरकार के बीच, ठीक है। इसमें मध्य प्रदेश और राजस्थान तो इन्वॉल्व होगा ही, ये तो आपको पता ही है। और रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट है तो यहाँ पे ये भी याद रखिएगा कि ये इंटर स्टेट है, इंटर स्टेट है ना, दो स्टेट, हम दो स्टेट को लेकर काम कर रहे हैं। यहाँ पे केन और बेतवा वाले में जैसे आपका, जैसे यहाँ पे मध्य प्रदेश वाला मैक्सिमम इलाका था, उसके अलावा अब अगर इसकी बात करें पार्वती, काली सिंध और चंबल की बात करें तो यहाँ पे ये इंटर स्टेट हो गया, राजस्थान भी है, मध्य प्रदेश भी है और केंद्र सरकार के साथ भी हम काम कर रहे हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है।
परमाणु ऊर्जा विभाग की एक शाखा कहाँ देश का पहला rare earth and titanium theme park बना रही है? Where is a branch of Department of Atomic Energy building the country's first rare earth and titanium theme park? यहाँ पे हम रेयर अर्थ मिनरल्स के लिए बना रहे हैं और टाइटेनियम के लिए थीम पार्क बना रहे हैं। तो कहाँ पे बना रहे हैं ये याद रखिएगा, मुंबई, सूरत, भोपाल या देहरादून। आप आराम से सोचेंगे, फिर यहाँ पे आपको क्या लगाना है, लास्ट में भोपाल पे जाना है, है ना। किसी भी हम बड़ी सिटी में नहीं लगा रहे, हम अपने भोपाल राजस्थान राजधानी में लगा रहे हैं भोपाल में, ठीक है। तो याद रखिएगा rare earth and titanium theme park जो है वो बनेगा आपके भोपाल में, ठीक है। रेयर अर्थ, रे आप ये कर सकते हैं कि भोपाल की जो सीनरी है, जो आपके लेक्स वगैरह हैं वो क्या है, काफी रेयर है, अर्थ में काफी रेयर है, है ना। पृथ्वी में आपको काफी कम देखने के लिए मिलेगी हमारे जैसे भोपाल की सुंदर लेक्स, सुंदर सिटी, ठीक है। तो ये हो गया आपका भोपाल, रेयर अर्थ है कहाँ पे, रेयर अर्थ चीजें आपको मिलेंगी, आ, मतलब अर्थ की रेयर चीजें मिलेंगी आपको भोपाल में, ठीक है। तो rare earth and titanium theme park ये भोपाल में बनाया जा रहा है। कौन बना रहा है, जैसे मैंने बताया परमाणु ऊर्जा विभाग बनाया, तो ये सारी चीजें नहीं पूछेगा, ज्यादा से ज्यादा यही पूछेगा कि बन कहाँ पे रहा है rare earth and titanium theme park. फिर भारत की पहली ऑनलाइन गेमिंग अकादमी कहाँ स्थापित की गई है? Where has India first online gaming academy been established? आपने अभी देखा होगा थोड़े टाइम पहले मोदी जी जो है उन्होंने भी एक्नॉलेज किया ऑनलाइन गेमिंग को। वो गए थे कुछ लोगों से मिलने जो ऑनलाइन गेमिंग में मतलब बिल्कुल टॉप पे चल रहे हैं। तो हमारे पूरे मतलब इंडिया में ऑनलाइन गेमिंग को देखेंगे आप, ई गेमिंग जिनको ई स्पोर्ट्स जो है वो काफी ज्यादा प्रमोट किए जा रहे हैं। तो ई स्पोर्ट्स के लिए सब यहाँ पे आपको बताना है कि पहली गेमिंग अकादमी कहाँ पे स्टैब्लिश की गई है, महाराष्ट्र, दिल्ली, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश। तो ये है आपके मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश वैसे भी कुछ नया आता है तो उसमें सबसे पहले कदम उठाने में सबसे आगे रहता है। तो मध्य प्रदेश ने ई स्पोर्ट्स के लिए अकादमी बनाई है, ठीक है। Madhya Pradesh state e sports academy online gaming को सपोर्ट करने के लिए, ऑनलाइन गेमिंग को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है। तो याद रखिएगा जो ऑनलाइन गेमिंग में इंटरेस्टेड है वो इस अकादमी में जाके देख सकते हैं क्या क्या चीजें हो रही हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपके मध्य प्रदेश में स्टैब्लिश की जाएगी। फिर निम्नलिखित में से भूटान के नए प्रधानमंत्री कौन है? Who among the following is the new prime minister of Bhutan. अभी भूटान के प्राइम मिनिस्टर हमारे यहाँ आए थे, फिर मोदी जी भूटान गए थे, तो इसलिए ये जरूरी हो जाता है कि आप ये जानें कि भूटान के प्राइम मिनिस्टर हैं कौन, नए नए बने हैं अभी। तो याद रखिएगा ये हैं आपके शेरिंग टोबगे। शेरिंग टोबगे, शेरिंग का आप याद कर सकते हैं इससे, शेयरिंग से याद कर सकते हैं, शेयरिंग ये आपका इंग्लिश वाला जो है शेयरिंग, उससे कि हमारे भूटान के साथ हम और इंडिया और भूटान काफी अच्छे टाई शेयर करता है, काफी अच्छे संबंध जो है वो शेयर करता है। तो शेयरिंग जो है, शेयरिंग, शेयरिंग आपका हो जाएगा इंडिया भूटान, मतलब आपके भारत और भूटान के जो संबंध है काफी अच्छे संबंध शेयर करता है। भारत भूटान, भूटान काफी अच्छे संबंध शेयर करता है, तो शेरिंग टोबगे, ठीक है, ये आपके हैं प्रधानमंत्री।
भूटान के नए। फिर पापुआ न्यू गिनी अटलांटिक महासागर में स्थित एक द्वीप है। Papua New Guinea is an island located in the Atlantic Ocean. इसके प्रधानमंत्री जेम्स मरापे हैं। Its prime minister is James Marape. यहाँ पे भी आपको याद रखना है कि आपका जो ये पापुआ न्यू गिनी है, ये यहाँ पे मोदी जी जो हैं, पहले आपके फ़र्स्ट पीएम है भारत के मोदी जी जो गए थे आपके पापुआ न्यू गिनी, और मतलब आउट ऑफ़ रिस्पेक्ट ये जो आपके जेम्स मरापे जी हैं उन्होंने पैर भी छुए थे मोदी जी के। तो याद रखिएगा ये आपके जेम्स मरापे जो है पापुआ न्यू गिनी के प्रधानमंत्री हैं, बिल्कुल सही है। लेकिन जो आपका ये है ना कि अटलांटिक महासागर का है ये आपका पापुआ न्यू गिनी, ये बिल्कुल गलत है, ये आपका पैसिफिक ओशियन वाले पोर्शन में आता है। सत्य कथन बताना है तो ये हो गया आपका केवल दो। तो यहाँ पे आप याद कैसे कर सकते हैं जेम्स मरापे, मरापे मरा से भी कर सकते हैं कि आपके पापुआ न्यू गिनी वाले हैं वो मरे जा रहे थे कि यार मोदी जी हमारे यहाँ भी आ जाओ, हर जगह आप घूमते हो, तो मरे जा रहे थे अपने यहाँ बुलाने के लिए मोदी जी को आपके पापुआ न्यू गिनी वाले, ठीक है। तो ये आप मरापे से कर सकते हैं, मरे जा रहे थे, ठीक है। तो ये हो गया आपका सत्य कथन केवल एक है, केवल दो वाला है, ठीक है। जेम्स मरापे प्रधानमंत्री हैं, पापुआ न्यू गिनी प्रशांत महासागर का एक द्वीप है, आइलैंड है। फिर इकहत्तरवें महाबोधि महोत्सव 2023 का आयोजन बोधगया में किया गया था। The seventy first Mahabodhi Mahotsav 2023 was organised in Bodh Gaya. देश का पहला यूनिटी मॉल उज्जैन में स्थापित किया जा रहा है। The country's first unity mall is being established in Ujjain. तो गवर्नमेंट की और हमारी जो अलग-अलग चीजें हैं अलग-अलग जिलों से संबंधित, उनको प्रमोट करने के लिए हम यूनिटी मॉल बना रहे हैं, उज्जैन में बना रहे हैं, बिल्कुल सही है। लेकिन ये महाबोधि महोत्सव जो है ये बोध गया में नहीं मनाया गया था। याद रखिएगा महाबोधि महोत्सव जो है वो सांची में सेलिब्रेट किया गया था। अगर इंडिया अपने मध्य प्रदेश में हम कहीं बौद्ध धर्म से रिलेटेड कोई फंक्शन रखेंगे तो कहाँ रख सकते हैं? आपके सांची में रख सकते हैं। तो ऐसे ही हमने महाबोधि महोत्सव, सबसे पहले तो ये याद रखिए कि महाबोधि महोत्सव था, हमने अपने मध्य प्रदेश में मनाया, मध्य प्रदेश में सेलिब्रेट किया तो कहाँ कर सकते हैं? सांची में कर सकते हैं। तो हमने सांची में सेलिब्रेट किया आपका महाबोधि महोत्सव। उसके अलावा सांची आपका सोलर सिटी में भी है, यूनिटी मॉल आपके उज्जैन में है। तो सत्य कथन बताना है, सत्य कथन हो गया केवल दो। यूनिटी महल हम, यूनिटी मॉल जो है वो हम उज्जैन में बना रहे हैं। महाबोधि महोत्सव जो है वो कहाँ हुआ था? आपके सांची में, ठीक है, याद रखिएगा। महाबोधि आपके बौद्ध धर्म से रिलेटेड, महा आपके मध्य प्रदेश में अगर कोई ऐसा है स्थान जहां पे हम बौद्ध धर्म से रिलेटेड कुछ सेलिब्रेट करेंगे तो वो करेंगे आपके सांची में, ठीक है। तो इससे आप रिलेट कर सकते हैं। फिर सत्ताईसवां युवा उत्सव 2024 कहाँ आयोजित किया गया? Where was the twenty seventh youth festival 2024 held? तो याद रखिएगा युवा उत्सव जो है 2024 ये हुआ था आपके भोपाल में।
ठीक है, भोपाल में हुआ। भोपाल में मतलब युवा जो है, युवा बहुत ज्यादा उत्सव मनाता है भोपाल में, तो बहुत ज्यादा उत्सव युवा मनाता रहता है भोपाल में। भोपाल के युवा काफी ज्यादा, मतलब ऐसे आप मानिए कि बहुत ज्यादा उत्साही हैं। तो हम यु, युवा उत्सव कहाँ मना रहे हैं? भोपाल में मना रहे हैं। ठीक है, फिर मध्य प्रदेश के किस खिलाड़ी को पैरा कैनोइंग के लिए अर्जुन पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? Which player from Madhya Pradesh has been awarded the Arjuna award 2023 for the para canoeing. अब आपको ये याद रखना है कि जितने भी अर्जुन अवार्ड वाले हैं, अर्जुन अवार्ड किसको किसको मिला ये तो आपको याद ही रखना है। साथ ही साथ ये भी याद रखना है कि किस खेल के लिए मिला है, है ना, वो किस खेल से संबंधित है ये भी याद रखना है। तो आपका यहाँ पे मैंने पैरा कनोइंग पूछा है। पैरा कनोइंग प्राची यादव, मुस्कान किरार, ऐश्वर्य प्रताप सिंह, चिंकी यादव, आपकी ये यादव जी हैं। तो अगर आपको पता होगा कि ये इनमें से पैरा कनोइंग कौन कर रहा है तो आप आराम से गेस कर ले जाएंगे, ये है आपकी प्राची यादव। हमारी प्राची जी जो है, प्राची जी क्या कर रही हैं, पैरा कैनो है, याद रखिएगा पैरा कनोइंग से रिलेटेड है। और इन्होंने आ, मतलब ये याद रखिएगा कि ये अभी जो एशियन गेम्स हुआ था उसमें इन्होंने रिप्रेजेंट किया था इंडिया को। अर्जुन अवार्ड मिला है इन्हें। ये कहाँ की है? आपके ग्वालियर की है प्राची। प्राची जो है वो ग्वालियर की है। ग्वालियर का आप या तो ग्वाल कर सकते हैं या तो गाली कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारी पैरा कैनो से रिलेटेड खिलाड़ी जो प्राची हैं वो प्राची गाली बहुत देती हैं, आप ऐसा भी रिलेट कर सकते हैं। प्राची यादव, इसके अलावा आप देखेंगे कि ऐश्वर्य प्रताप सिंह, इनको भी अर्जुन अवार्ड मिला है, लेकिन इनको शूटिंग के लिए मिला है, ठीक है। तो याद रखिएगा पैरा कैनो है आपकी प्राची यादव। प्राची यादव जी गाली बहुत देती हैं, तो ये हो गया आपका ग्वालियर से संबंधित, ठीक है। फिर नेक्स्ट, मध्य प्रदेश के शिवेंद्र सिंह को द्रोणाचार्य पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। Shivendra Singh of Madhya Pradesh has been honoured with the Dronacharya award 2023। ये लंदन ओलंपिक 2012 में भारतीय हॉकी टीम के कप्तान के रूप में शामिल हुए थे। He participate in the London Olympics 2012 as the captain of Indian hockey team. सत्य कथन बताना है तो ये आपके दोनों कथन जो हैं वो सत्य हैं। 2012 में ये कैप्टन के रूप में शामिल होते हैं किसमें? आपके हॉकी टीम में। तो इंडियन हॉकी टीम के कैप्टन रहते हैं जब हम लंदन ओलंपिक 2012 में जाते हैं। उसके अलावा इनको 2023 में द्रोणाचार्य अवार्ड मिला है, ठीक है। द्रोणाचार्य अवार्ड मिला है शिवेंद्र सिंह को। ये आपके ग्वालियर जो आपका हॉकी टीम है, ग्वालियर हॉकी अकादमी, हॉकी अकादमी वहां से संबंधित है, ठीक है। तो ग्वालियर हॉकी अकादमी, प्राची जी भी आपकी ग्वालियर की थी। शिवेंद्र सिंह भी जो है वो हॉकी सिखाते टाइम गाली बहुत देते हैं, अगर कोई ढंग से खेलता नहीं है तो शिवेंद्र सिंह हमारे गाली बहुत देते हैं। तो ये हो गया आपका ग्वालियर, ठीक है। तो ग्वाल या गाली आप कर सकते हैं। वैसे भी हॉकी अकादमी कहाँ है आपकी? ग्वालियर में, तो उससे रिलेट हो जाएगा सीधे सीधे, ठीक है। तो ये हो गया आपका शिवेंद्र सिंह, इनको द्रोणाचार्य अवार्ड मिला है। प्राची जी, उनको अर्जुन अवार्ड मिला। अर्जुन अवार्ड क्योंकि खिलाड़ी हैं, द्रोणाचार्य अवार्ड क्योंकि ये कोच है, ठीक है।
ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, सही है? With reference to the great Indian bustard which of the following statement is are correct? ये क्वेश्चन आपको आराम से पढ़ना है, थोड़ा सा बड़ा है, यूपीएससी लेवल का मैंने क्वेश्चन बना दिया है, आराम से पढ़ना है, आपको चीजें पता है इसके बारे में। ये आपके करंट का क्वेश्चन कैसे है, यहाँ पे आईयूसीएन की जो रेड सूची होती है उसके अनुसार ये गंभीर रूप से संकटग्रस्त, जिसको बोलते हैं क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। तो याद रखिएगा क्योंकि ये मध्य प्रदेश के भी इलाके से रिलेटेड है इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, पर्यावरण वाले सेक्शन में पूछा जा सकता है, तो याद रखिएगा करंट के लिए ये इंपॉर्टेंट है। आपकी जो आईयूसीएन रेड लिस्ट है उसमें ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो पक्षी है वो किसमें आता है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड में आता है, गंभीर रूप से संकटग्रस्त। ऐसे देखा जाए तो बाहर ओपन में लगभग डेढ़ सौ आपके जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड हैं वो मिल, मतलब अभी अवेलेबल हैं सिर्फ डेढ़ सौ, तो इसलिए बहुत गंभीर रूप से संकटग्रस्त है, प्रजातियों के रूप में वर्गीकृत किया गया है, classified as a critically endangered species as per the IUCN red list, ये बिल्कुल आपका सही है। दूसरा जो ये भारत के लिए स्थानिक है, it is endemic to India, ये आपको एक ऑप्शन रखना है। एक हो गया आपका घाटीगांव वन्यजीव अभ्यारण्य, इसके संरक्षण हेतु बनाया गया है। Ghatigaon wildlife sanctuary in Madhya Pradesh has been created for its conservation. आपको बताना है सत्य कथन कौन सा है, ठीक है, आराम से पढ़िए फिर बताइए। तो पहला मैंने आपको बता ही दिया, बिल्कुल सही है। घाटी गांव जो है आपका कहाँ पे मिलेगा, ग्वालियर में। तो घाटी गांव वन्यजीव अभ्यारण्य वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है घाटी गांव कहाँ पे है, ग्वालियर में। किसके लिए बनाई गई थी, तो ये बनाई गई है आपके ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के लिए। इसके अलावा आपको पता है कि जो आपकी करेरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी थी कहाँ पे, शिवपुरी में, वो अब डी नोटिफाई कर दी गई है। डी नोटिफाई क्यों, क्योंकि आपके ये पक्षी मिलते ही नहीं है वहां पे, ठीक है, तो ये डी नोटिफाई कर दी गई है। अभी आपकी घाटी गांव है किससे रिलेटेड है, आपके ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के संरक्षण से रिलेटेड है। वैसे ये आपका great Indian bustard Rajasthan, Gujarat, Maharashtra वाले इलाके में भी मिलेगा। इसके अलावा ये एंडेमिक नहीं है इंडिया का, ये ऑप्शन आपका गलत है, पाकिस्तान वाले इलाके में भी मिलता है। तो यहाँ पे आपका एक और तीन जो है ये सही हो गया, एक और तीन सही है, दूसरा गलत है, भारत बस में नहीं पाया जाता, ये आपके पाकिस्तान वाले इलाके में भी पाया जाता है, तो एंडेमिक नहीं है, स्थानिक नहीं है भारत के लिए, ठीक है। और अगर आपको क्वेश्चन मेरे अच्छे लगते हैं, क्वेश्चन का लेवल अच्छा लगता है, मेरा तरीका अच्छा लगता है पढ़ाने का, तो ज्यादा से ज्यादा लोग को शेयर जरूर करिए, लाइक तो बिल्कुल कर ही दिया करिए बिना सोचे समझे, ठीक है। तो ये आपको क्या करना है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड याद रखिएगा।
ये हमारा क्या है, ग्रेट इंडियन। हमारे यहाँ के जो ग्रेट इंडियन है, ग्रेट इंडियन वो क्या होते जा रहे हैं, संकटग्रस्त हैं, गंभीर रूप से संकटग्रस्त हैं। जो ग्रेट इंडियन है मतलब अच्छे जो भारतीय हैं वो संकटग्रस्त हैं, आप ऐसे भी रिलेट कर सकते हैं। हमारे यहाँ ग्वालियर में घाटी गांव, उनको घाटी में रखा गया है ग्वालियर वाले इलाके में संरक्षित करने के लिए, ठीक है। तो ग्रेट इंडियन आजकल बहुत कम मिलते हैं। उसके अलावा हाल ही में किस संस्था ने साइबर अपराध से निपटने के लिए एक नए उपकरण के रूप में digital India trust agency Digita का की स्थापना की है? Recently which institution establish the digital India trust agency Digita as a new tool to combat cyber crime? Cyber crime के लिए एक नया टूल लॉन्च किया है, किसने किया है ये आपको बताना है। ये हो गया आपका एसबीआई या फिर आरबीआई या फिर हो गया आपका सेबी या फिर वित्त मंत्रालय मतलब फाइनेंस मिनिस्ट्री। तो यहाँ पे आपको बताना है फाइनेंस मिनिस्ट्री कौन सा है इसमें से जिसने Digita, digital India trust agency, agency बनाई है एक, किसके लिए? साइबर क्राइम के लिए। याद रखिएगा ये बनाई है आरबीआई ने। आरबीआई आपका जो आरबीआई है, आरबीआई ने लॉन्च किया है ये एजेंसी डिजिटल इंडिया ट्रस्ट। अब हम क्या कर रहे हैं, डिजिटल इंडिया को बढ़ावा तो दे रहे हैं, डिजिटल इंडिया को बढ़ावा दे रहे हैं, लेकिन आपको भी पता है कि कितनी ज्यादा साइबर क्राइम्स के अपराध जो हैं लगातार बढ़ते जा रहे हैं अलग-अलग टेक्निक के माध्यम से। तो साइबर क्राइम को, क्योंकि हमें क्या करना है, ट्रस्ट डेवलप करना है अपने डिजिटल इंडिया पे, तो आरबीआई ने ट्रस्ट बनाने के लिए, आपको रिलेट कैसे करना है, आरबीआई ने आरबीआई ने ट्रस्ट बनाने के लिए, साइबर डिजिटल इंडिया में ट्रस्ट बनाने के लिए एक एजेंसी बनाई है जिससे साइबर क्राइम कम किया जा सके, ठीक है। एक तो आपका साइबर क्राइम हो गया, इसके अलावा आप देखेंगे बहुत सारे एप्लीकेशन होते हैं जो लोन प्रोवाइड करते हैं, और आजकल के वैसे भी लोग मतलब दस हजार की सैलरी में भी फिर वो पाँच हजार ई एम आई जारी होती है, क्योंकि लोन बहुत ज़्यादा अवेलेबल है, अलग-अलग एप्लीकेशन अवेलेबल है, तो यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा धोखाधड़ी हो रही होती है। तो इन सारी चीज़ों को, अ, मतलब इन सारी चीज़ों को क-, कम करने के लिए, इन सारी चीज़ों को जो पता लगाना है, सोर्स क्या है, हैंडल करने के लिए, सारी चीज़ों के लिए हमने एक एजेंसी बनाई है, डिजिटल इंडिया ट्रस्ट एजेंसी, ठीक है, ट्रस्ट बनाने के लिए। हाल ही में किस राज्य ने air breathing magnesium copper cupric oxide magnesium C U CEO ईंधन सेल विकसित किया है? Recently which state developed air breathing magnesium copper cupric oxide fuel cell. याद रखिएगा ये हमने फ्यूल सेल बनाया है, तो केरल राज्य ने बनाया है, ठीक है, केरल राज्य में ये बनाया गया है। अभी हम क्या यूज करते हैं, हम लिथियम आयन बैटरी यूज करते हैं, ठीक है, लिथियम आयन बैटरी यूज करते हैं जो कि क्या है, काफी ज्यादा नुकसानदायक है।
तो अब ये फ्यूल सेल के रूप में हम क्या कर रहे हैं, इसको हम इको फ्रेंडली, ये जो हमारा ऑप्शन है मैग्नीशियम कॉपर क्यूप्रिक ऑक्साइड, काफी इको फ्रेंडली फ्यूल सेल इससे बनाया जा सकता है। तो आने वाले टाइम पे फ्यूचर में काफी ज्यादा स्कोप है इसके लिए। किसने बनाया है? केरल राज्य में बनाया गया है। इसके अलावा इसका जो बाय प्रोडक्ट है, मतलब ये इतना ज्यादा इको फ्रेंडली है कि बाय प्रोडक्ट के रूप में आपका सिर्फ वाटर निकल रहा है, ठीक है। तो इसमें कुछ भी नुकसानदायक नहीं है, काफी ज्यादा अच्छा है एनवायरनमेंट के लिए magnesium copper cupric, cupric oxide, ठीक है। आपका ये फ्यूल सेल केरल में बनाया गया है। आने वाले टाइम पे लिथियम आयन बैटरी से ज्यादा अच्छा काम करने की संभावना भी है, ठीक है, याद रखिएगा। इसमें मतलब भारत आगे चल रहा है काफी ज्यादा। प्लास्टिक ओवरशूट डे 2024 रिपोर्ट हाल ही में किस गैर लाभकारी संगठन द्वारा जारी की गई? Plastic overshoot day 2024 report recently released by which non profit organisation? किस एनजीओ ने निकाली है प्लास्टिक ओवरशूट डे रिपोर्ट 2024 रिपोर्ट? तो याद रखिएगा ये किसने निकाली है? अर्थ एक्शन ने, ठीक है। आपका अर्थ एक्शन जो है एक एनजीओ है। अर्थ एक्शन क्या है? एनजीओ है, अर्थ के एक्शन के लिए काम करता है। तो अर्थ में अभी सबसे ज्यादा जो प्रॉब्लम चल रही है वो क्या चल रही है? प्लास्टिक की। आपको भी पता है प्लास्टिक प्रॉब्लम इतनी ज्यादा बड़ी है कि मतलब ऐसा बहुत सारी रिपोर्ट्स में आया कि आने वाले टाइम पे समुद्र में मछलियों से ज्यादा प्लास्टिक कचरा होगा आपका, इतना ज्यादा नुकसानदायक है। उसके अलावा माइक्रो प्लास्टिक जो है वो बॉडी में पहुँचता जा रहा है धीरे धीरे, फूड चेन में आता जा रहा है। तो आने वाले टाइम पे बहुत सारी हमें हेल्थ इश्यूज भी हो जाएँगे क्योंकि हमारी बॉडी में माइक्रो प्लास्टिक बहुत ज्यादा इकट्ठा होता जा रहा है। अलग-अलग अगर ऑर्गन्स में होता गया तो सीधी बात है दिक्कत आएगी। तो सबसे ज्यादा जो प्लास्टिक की आजकल प्रॉब्लम है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, उसके लिए अर्थ एक्शन एनजीओ ने एक प्लास्टिक ओवरशूट डे रिपोर्ट निकाली थी 2024 में, ठीक है, याद रखिएगा। करंट में वो भी एनवायरनमेंट के हिसाब से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। अर्थ एक्शन, अर्थ के लिए हमें एक्शन लेना पड़ेगा, प्लास्टिक से बचाने के लिए अर्थ के लिए एक्शन लेना पड़ेगा, ठीक है। फिर विश्व का सबसे बड़ा हाइब्रिड नवीकरणीय ऊर्जा पार्क कहाँ स्थापित किया जा रहा है? Where is the world's largest hybrid renewable energy park being established? तो सबसे बड़ा है विश्व का, उससे उसके अलावा क्या है? हाइब्रिड है, ये भी याद रखिएगा। तो हाइब्रिड रिन्यूएबल एनर्जी पार्क है, कहाँ स्टैब्लिश होगा? याद रखिएगा ये होगा आपके गुजरात में कच्छ वाले इलाके में, ठीक है। तो यहाँ पे गुजरात में कच्छ वाले इलाके में स्टैब्लिश किया जा रहा है और काफी बड़ा प्रोजेक्ट है, मतलब लाख करोड़ जो रुपए हैं इसमें लगाए जा रहे हैं क्योंकि हाइब्रिड है, अलग-अलग चरणों में बनाया जाएगा। लगभग आपके 30 गीगावाट का ये प्रोजेक्ट रहेगा, सिंगल प्रोजेक्ट है ना, 30 गीगावाट का हाइब्रिड नवीकरणीय प्रोजेक्ट सबसे बड़ा है, हाइब्रिड है। और कहाँ पे लग रहा है? कच्छ गुजरात वाले इलाके में, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, और वैसे भी आपको ये पता है कि गुजरात वाले इलाके में अगर हम रूफ टॉप सोलर, मतलब यहाँ पे याद रखिएगा, अगर हम रूफ, रूफ टॉप जो आपका सोलर एनर्जी, सोलर या सोलर प्लांट जो है इंस्टॉलेशन की बात करें, इंस्टॉलेशन, तो इसमें भी आपका गुजरात ही टॉप पे चल रहा है, है ना। रूफ टॉप जो आपका इंस्टॉलेशन है सोलर प्लांट का, सोलर एनर्जी का, उसमें भी गुजरात टॉप पे चल रहा है। तो गुजरात हमारा रिन्यूएबल एनर्जी में बड़ा अच्छा काम कर रहा है, तो इससे भी आपको रिलेट करना है। हाइब्रिड वाला भी काम करेगा तो कौन करेगा, आपका गुजरात ही करेगा, ठीक है। फिर पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए भारत का ध्वजवाहक किसे चुना गया है? Who has been selected as India's flag bearer for Paris Olympic 2024? अभी स्टार्ट होने वाला है आपका पेरिस ओलंपिक, उसमें हमने चूज कर लिया है कि फ्लैग बेयरर कौन रहेगा। याद रखिएगा ये Mppsc, ये शायद पूछा गया था 2019 के पेपर में, इससे रिलेटेड कि कौन ध्वजवाहक था उस वाले ओलंपिक में, जो भी 2019 के पहले वाला था आपका। तो यहाँ पे पूछा गया था क्वेश्चन इससे रिलेटेड, इसलिए क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। अभी हमने किसे चूज कर लिया है, याद रखिएगा ये है हमारे अचंत शरद कमल। ये जो आपके शरद कमल जी हैं, शरद कमल, कमल से भी आप याद रख सकते हैं, जो हमारे कमल जी हैं ये टेबल टेनिस से रिलेटेड है, टीटी से रिलेटेड है। इसके अलावा इनको पद्मश्री और उसके अलावा अर्जुन अवार्ड और आपका जो खेल रत्न अवार्ड है, ये सारी चीजें मिल चुकी हैं, ठीक है। याद रखिएगा टेबल टेनिस से ये रिलेटेड है हमारे कमल जी, ठीक है। तो कमल जी लेकर जाएंगे, हमारे जो ध्वजवाहक हैं, ध्वजवाहक के साथ साथ कमल भी लेकर जाएंगे जब हम पेरिस ओलंपिक में जाएंगे, ठीक है। तो शरद कमल जी का नाम याद रखना है, टेबल टेनिस से रिलेटेड है और ये ध्वजवाहक हैं 2024 पेरिस ओलंपिक में भारत की तरफ से, ठीक है। कमल इमेजिन करके चलना है जब हम पेरिस ओलंपिक में जाएंगे, कमल लेके जाएंगे बहुत सारे। फिर डेनमार्क का नया राजा किसे बनाया गया? Who was made the new king of Denmark? अभी डेनमार्क के नए नए राजा बने हैं, आपके यूनाइटेड किंगडम के भी नए नए राजा बने थे तो उनका थोड़ा टाइम हो गया, डेनमार्क के और अभी ताजे ताजे बने हैं। तो याद रखिएगा कौन है ये, ये हैं आपके फ्रेडरिक दशम, ठीक है, 10 नंबर वाले हैं फ्रेडरिक। फ्रेडरिक जो हैं अभी राजा बनाए गए हैं। इसके पहले हमारी कौन थी? मार्गरेट द्वितीय थी। और 900 सालों के इतिहास में ये पहली आपकी फर्स्ट मान लीजिए क्वीन है या रानी है या राजा है, मतलब जो भी शासन में बैठा हुआ था वो अपने पद से, अपने पद से रिजाइन करने वाला, पद से मतलब यहाँ पे रिजाइन करने वाला, रिजाइन करने वाला, खुद रिजाइन करने वाला, मतलब अपने मन से रिजाइन करने वाला पहला शासक है या शासिका है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वीन या आपका किंग है, पहला है 900 सालों के इतिहास में जिसने खुद से पद त्याग किया है, मतलब अपनी गद्दी छोड़ी है। तो उसके बाद जो हमारे मार्गरेट थे, मार्गरेट काफी मतलब ग्रेट है। मार्गरेट से आपको क्या करना है, मार्गरेट, मार्गरेट से आपको करना है ग्रेट। ये बहुत ही ग्रेट थी रानी, इन्होंने पद त्याग कर दिया। और फिर फ्रेडरिक दशम ये बनते हैं आपके नए राजा, कहाँ के, डेनमार्क के, ठीक है। डेनमार्क, मार्क, फ्रेडरिक अपना जो है वो मार्ग छोड़कर जाएंगे इस दुनिया में। फ्रेडरिक, फ्रेडरिक अपना मार्ग छोड़कर जाएंगे इस दुनिया में, तो डेनमार्क के राजा हैं फ्रेडरिक दशम, ठीक है। याद रखिएगा दस नंबर, मतलब दशम जैसे प्रथम द्वितीय ऐड होता है ना, ऐसे ही उनका दशम नंबर है ये, ठीक है। कहाँ के हैं, डेनमार्क के हैं। डेनमार्क अपना मार्ग छोड़ के जाएंगे कौन, हमारे फ्रेडरिक, ठीक है। उसके अलावा इससे पहले रानी कौन सी थी, तो थी मार्गरेट, बहुत ग्रेट थी मार्गरेट द्वितीय, जिन्होंने अपना पद त्याग दिया, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट की किस पहल द्वारा भारत में एक लाख डेवलपर्स को नवीनतम एआई प्रौद्योगिकी और उपकरणों में कौशल प्रदान किया जाएगा? Which Microsoft initiative will skill one lakh developers in India in latest AI technologies and tools? तो माइक्रोसॉफ्ट ने अभी क्या किया है, इंडिया के डेवलपर्स के लिए अपना एक क्या या, यहाँ पे एक ऐसा मानिए पहल स्टार्ट करी है, एक योजना टाइप की स्टार्ट की है, जिसमें एक लाख डेवलपर्स को नई एआई टेक्नोलॉजीज और टूल्स के बारे में क्या किया जाएगा, यहाँ पे स्किल दी जाएगी, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट प्रोवाइड करेगा स्किल यहाँ पे। तो कौन सी यहाँ पे पहल है, एआई कर्मा, सक्षम, योग, ओडिसी। याद रखिएगा ये मैंने ऑप्शन ऐसे रखे हैं कि अगर आपको अच्छे से नहीं पता तो कंफ्यूज जरूर हो जाएं, जैसे कर्मा हो गया, सक्षम हो गया, योग्य हो गया। ये है आपका एआई ओडिसी, ठीक है, ओडिसी है, मतलब लगेगा नहीं कहीं से कि ये ओडिसी होगा, लेकिन ये आपका ऑप्शन है यहाँ पे ओडिसी। तो एआई ओडिसी मतलब ओडिसी जो है आपका, ओडिसी माइक्रोसॉफ्ट ओडिसी पहल, एआई ओडिसी पहल के अंतर्गत क्या कर रहा है, एक लाख डेवलपर्स, इंडिया के डेवलपर्स को स्किल प्रोवाइड कर रहा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के टेक्नोलॉजीज में, ठीक है। तो याद रखिएगा ओडिसी हमारे उड़ीसा से रिलेटेड है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उड़ीसा से रिलेटेड है। एआई क्या कर रहा है, टूल्स वगैरह के बारे में स्किल दे रहा है इंडियंस को, ठीक है। तो याद रखिएगा उड़ीसा से रिलेटेड है माइक्रोसॉफ्ट का स्किल जो प्रोग्राम है एआई से रिलेटेड। इसके अलावा एप्लीकेशन के बारे में देख लीजिए, एप्लीकेशन Brahmi academy एप्लीकेशन में आपको प्रीलिम्स, मेंस, टेस्ट सीरीज सारी चीजें मिल जाएंगी। मेंस में हम paper four part A part B दोनों लेकर चल रहे हैं। उसके अलावा अगर प्रीलिम्स की बात करें तो प्रीलिम्स में हमने एक क्रैश कोर्स और एक आपका डिटेल कोर्स लॉन्च किया है। दोनों में बहुत अच्छे तरीके से मैं ट्रिक के माध्यम से पढ़ा रही हूँ, आप जाके चेक कर सकते हैं, टेस्ट सीरीज चेक कर सकते हैं। उसके अलावा कोई भी डाउट है तो आप इस नंबर पे six two six one seven five nine two zero nine इस नंबर पे कॉल, मैसेज, व्हाट्सएप मैसेज जो भी चाहे करके पूछ सकते हैं, ठीक है। टेलीग्राम आप Brahmi academy ज्वाइन कर सकते हैं लेटेस्ट अपडेट्स वगैरह के लिए।
फिर हो गया गुट निरपेक्ष आंदोलन का 19वें शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित? आंदोलन 19वें शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया था? ये थोड़ा सा आगे पीछे हो गया है। Where was the 19th summit of the non-aligned non-aligned movement 2024 held? जो आपका नैम है, नॉन अलाइन मूवमेंट है ना, तो ये अभी 2024 में कहाँ इसका समिट हुआ था, नाइनटीन्थ समिट, ठीक है। तो गुट, गुट निरपेक्ष आंदोलन 19वां शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया गया था? स्विट्जरलैंड, युगांडा, केन्या, इंडोनेशिया। याद रखिएगा ये कहाँ पे है, ये है आपके युगांडा में। युगांडा में तो ये जो आपका नैम है गुट निरपेक्ष, तो यहाँ पे गुट बना के कौन बैठा हुआ है? आप चाहें तो निरपेक्ष याद करें चाहे नहीं करें, गुट कौन बना के बैठा हुआ है? ये बना के बैठा हुआ है गेंडा, ठीक है। युगांडा का आप गेंडा कर सकते हैं, तो गेंडा जो है यू गुट बना के बैठा हुआ था 2024 में, ठीक है। तो 2024 में गेंडो ने अपना अपना गुट बना के रखा था, युगांडा कंपाला में हुआ था इसका समिट, ठीक है, नैम समिट 2024। याद रखिएगा ये क्वेश्चन जो है कि कौन सा समिट कहाँ पे हुआ था, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं, तो जरूर याद रखिएगा। गुट निरपेक्ष आपका हुआ था कहाँ पे? युगांडा में। एक तो मतलब आपके अफ्रीकन कंट्री है, गेंडा गुट बना के बैठे हुए थे इस बार 2024 में, आप ऐसे इमेजिन कर सकते हैं। फिर माइक्रोसॉफ्ट और ओपन एआई कंपनी द्वारा एआई सुपर कंप्यूटर विकसित किया जा रहा है, जिसका नाम है name of the AI super computer being developed by Microsoft and OpenAI company. तो नाम क्या है ये? ओपन एआई वही वाली है आपकी चैट जीपीटी, पूछा गया था लास्ट टाइम 2023 में क्वेश्चन है ना। तो माइक्रोसॉफ्ट और ओपन एआई ये दोनों मिलकर एक एआई सुपर कंप्यूटर बना रहे हैं, सुपर कंप्यूटर। अब ये एआई सुपर कंप्यूटर मतलब यहाँ 100 गुना अभी जितना है उससे 100 गुना ज्यादा तेज होगा और लगभग इसमें 100 बिलियन डॉलर, मतलब बहुत ही ज्यादा इसमें खर्चा करने का प्लान है, 100 बिलियन डॉलर खर्चा करने का प्लान है। माइक्रोसॉफ्ट और ओपन एआई साथ में मिलकर कर रहे हैं एआई सुपर कंप्यूटर का निर्माण। याद रखिएगा इसका आपका नाम है स्टार गेट, ठीक है, स्टार गेट। याद कैसे करेंगे? हमने एक स्टार को लगा रखा है गेट में, क्योंकि ये बहुत बड़ा क्या है हमारा ये प्रोजेक्ट है, इतना बड़ा प्रोजेक्ट है कि हमने एक स्टार को गेट में लगा रखा है कि यहाँ से अंदर कोई नहीं जाने पाएगा, ठीक है। तो एक स्टार लगा हुआ है, एक आप गेट इमेजिन कर सकते हैं, उसके बाहर हमने एक स्टार को खता, खड़ा कर रखा है, एक बड़ा सुपर स्टार है उसको खड़ा कर रखा है कि आपको अंदर किसी को जाने नहीं देना, क्योंकि अंदर बहुत बड़ा प्रोजेक्ट चल रहा है हंड्रेड बिलियन डॉलर का, माइक्रोसॉफ्ट और ओपन एआई का एआई सुपर कंप्यूटर डेवलप करने के लिए, ठीक है। 2028 तक बनेगा, अलग-अलग फेजेस में बनेगा। तो आपको नाम याद रखना है स्टार गेट। स्टार हमने गेट पे ही रोक लिया है, ठीक है, कि अंदर बहुत इंपॉर्टेंट काम चल रहा है।
फिर निम्नलिखित में से वर्तमान में मालदीव्स के राष्ट्रपति कौन है? Who among the following is the present president of Maldives? तो मालदीव्स के मोहम्मद मुइज्जू, पृथ्वीराज सिंह रूपन, महमूद कोयली, नजीम मारन। याद रखिएगा ये आपके हैं मोहम्मद मुइज्जू। हमारे जो मुइज्जू जी हैं, ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि करंट में आपने थोड़े टाइम पहले देखा होगा कि भारत और मालदीव्स के रिश्तों में थोड़ी खटास आ गई है, है ना। बहुत सारे एक टाइम पे चल भी रहा था कि मालदीव्स के अलग-अलग जो मिनिस्टर्स थे उन्होंने कुछ कुछ बयान दे दिया, फिर मालदीव्स में इंडियन अब घूमने नहीं जाएंगे, मोदी जी ने अपने लक्षद्वीप और जो दमन दीव वगैरह वाला एरिया है उसको प्रमोट करने की बात की कि आप वहां घूमने जा सकते हैं। तो ये सारी चीजें चल रही थी न्यूज में, इसलिए आपको याद रखना है कि जो आपके वर्तमान में मालदीव्स के राष्ट्रपति हैं वो कौन है? वो है आपके मोहम्मद मुइज्जू, ठीक है। मोई यहाँ पे हो गया ना, मोए मोए होगा इनका मतलब, यहाँ पे आप वही मोए मोए वाला गाना याद कर सकते हैं कि मोए मोए हो गया। इनको लगा कि हमें सब बहुत भाव देंगे और सब ने इनको क्या कर दिया, मतलब साइड कर दिया कि हम अब जाएंगे नहीं मालदीव्स घूमने, ठीक है। इंडियंस के लिए स्पेशली बहुत अच्छा वो टूरिस्ट प्लेस था, तो सबका क्या हो गया, मोए मोए हो गया जब मुइज्जू जी ने कुछ बयान दे दिए इंडिया के खिलाफ। और इस टाइम पे इनका चीन की तरफ काफी ज्यादा लगाव है, ठीक है। हमारे जो, अ, वहां पे सोल्जर्स वगैरह थे उनको भी हटाने की बात की गई थी मोहम्मद मुइज्जू द्वारा, तो इनका फिर क्या हो गया, मोए मोए हो गया। तो अभी मालदीव्स के जो राष्ट्रपति हैं कौन है, मोए मोए मुइज्जू जी हैं, ठीक है, याद रखिएगा। फिर राहगिरी आनंद उत्सव कहाँ मनाया जाता है? Where is Raahgiri Anand Utsav celebrated? इस बार 2024 में मनाया गया था काफी अच्छे तरीके से, तो कहाँ मनाया जाता है? नई दिल्ली, लखनऊ, उज्जैन, भोपाल। याद रखिएगा ये है उज्जैन का, ठीक है। इसमें आपके स्पोर्ट्स वगैरह होते हैं, स्पोर्ट्स होते हैं, उसके अलावा कल्चरल प्रोग्राम भी होते हैं, कल्चरल प्रोग्राम भी होते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका राहगिरी आनंद उत्सव। आनंद के साथ उत्सव हम कहाँ मना रहे हैं? उज्जैन में। तो उज्जैन में महाकाल के दर्शन कर रहे हैं, आनंद के साथ उत्सव मना रहे हैं। जितने भी राहगीर हैं वो सब आनंद के साथ उत्सव मना रहे हैं। कहाँ पे? हमारे महाकाल भगवान के पास। या फिर आप उज्जैन का जैन भी कर सकते हैं कि जैनी गुरु जहां पे भी रहते हैं वहां पे सब आनंद उत्सव मनाते हैं, ठीक है। ये याद रखिएगा, राहगिरी आनंद उत्सव कहाँ मनाया हमने? उज्जैन में। फिर विश्व आर्थिक मंच डब्ल्यू ई एफ ट्वेंटी फोर्थ वार्षिक बैठक 2024 कहाँ आयोजित की गई थी? Where was the World Economic Forum W E F twenty fourth annual meeting 2024 held? अभी हमारे, अ, मतलब बहुत सारे मिनिस्टर, मिनिस्टर वगैरह भी गए थे इसमें डब्ल्यू ई एफ में। इकोनॉमिक फोरम है, काफी इंपॉर्टेंट है। 2024 में इसकी एनुअल मीटिंग कहाँ हुई थी? याद रखिएगा ये हुई थी दावोस में। कहाँ पे मिलेगा ये? स्विट्जरलैंड में ही है, ठीक है, स्विट्जरलैंड दावोस। तो यहाँ पे दावोस का आप या तो दावा भी कर सकते हैं, है ना, या फिर दावोस का आप मतलब चाहें तो कुछ और भी रिलेट कर सकते हैं अपने हिसाब से। याद रखिएगा दावोस कहाँ है, स्विट्जरलैंड में ही है। आपकी डब्ल्यू ई एफ इकोनॉमिक, यहाँ पे आर्थिक मंच की बात कर रहे हैं, आर्थिक मंच, इकोनॉमिक मंच जो है आपका आर्थिक मंच, पैसे की बात करने हम कहाँ गए थे, स्विट्जरलैंड में गए थे, वो भी दावे के साथ गए थे, तो दावोस गए थे, ठीक है। ये दावोस का आप बॉस भी कर सकते हैं, बॉस बन के गए थे भारत वाले, तो रिलेट कर सकते हैं डब्ल्यू ई एफ विश्व आर्थिक मंच, ठीक है। फिर धनु जात्रा उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? Dhanu Jatra festival is celebrated in which state? Dhanu Jatra आपको मतलब जात्रा या यात्रा आप जो भी कहें, धनु जात्रा जो है कहाँ का सबसे अच्छा उत्सव मनाया जाता है, ये माना जाता है, ये है आपके उड़ीसा का, ठीक है। उड़ीसा का जैसे आपने रथ यात्रा वगैरह सुना ही है, रथ यात्रा काफी ज्यादा बड़े लेवल पे मनाया जाता है ये। उसके अलावा आपका जैसे कलिंग उत्सव वगैरह हो गया, कलिंग उत्सव, ऐसे ही आपको याद रखना है धनु जात्रा। धनु जो धनु है आपकी, धनु है वो कहाँ जाती है घूमने, उड़ीसा में जाती है। तो उड़ीसा में जाती है धनु, या धनु की फ्रेंड है, धनु की फ्रेंड कौन है, ईशा। ईशा की फ्रेंड है धनु। धनु जात्रा को रिलेटेड करना है, धनु जात्रा उत्सव कहाँ मनाया जाता है, आपके उड़ीसा में, ठीक है। उत्सव जो है, जो मतलब मेन मेन उत्सव है वो तो आपको पता ही रहते हैं, बिहू कहाँ मनाया जाता है, उसके अलावा मतलब जो मेन मेन है आपके वो कहाँ कहाँ है, जो नए नाम मिलते हैं वो जरूर एक बार आपको देखना है। जैसे कि धनु जात्रा हो गया, धनु जात्रा अब जैसे रथ, आपको पता है कि रथ उत्सव है कहाँ मनाते हैं, उड़ीसा में मनाते हैं। कलिंग आपको क्योंकि पता है कलिंग उड़ीसा वाले इलाके में है, तो कलिंग भी उड़ीसा में ही मनाएंगे कलिंग उत्सव। धनु जात्रा ये याद रखिएगा, धनु किसकी फ्रेंड है, ईशा की फ्रेंड है, तो कहाँ मनाया जाता है, उड़ीसा में मनाया जाता है। राहगिरी आनंद के साथ उत्सव कहाँ मना रहे थे, वो मना रहे थे आपके उज्जैन में, ठीक है। फिर हाल ही में किस देश ने ऑनलाइन भाषण और मीडिया को विनियमित करने के लिए ऑनलाइन सुरक्षा अधिनियम 2023 लागू किया है? Which country has recently implemented Online Safety Act 2023 to regulate online speech and media? और आपको भी पता है ये कितना ज्यादा जरूरी है, मतलब इतना ज्यादा लोग ट्रोल करने लग जाते हैं किसी को भी, क्योंकि सबको पता है कोई तो जानता नहीं है हमें, क्या ही ज्यादा से ज्यादा मैसेज ही कर लेगा। तो ऑनलाइन स्पीच और मीडिया को, क्योंकि हेट स्पीच बहुत ज्यादा ये प्रमोट करता है, हेट स्पीच स्पेशली आप देखेंगे बच्चों के लिए काफी ज्यादा ये नेगेटिव हो सकता है। जैसे कि अभी हम बात करें यूपी की जो, अ, टेंथ की टॉपर है उनके लिए। तो ये सारी चीजें जो है, ये इसको रेगुलेट करने के लिए अभी 2023 में अधिनियम लागू किया गया है। कहाँ पे? Online safety act, safety act बनाया गया है। ये बनाया गया है यूनाइटेड किंगडम में, यूके में। मतलब ये काफी अच्छी बात है जो बनाई गई है यूके में कि आप ऑनलाइन स्पीच और मीडिया को रेगुलेट करोगे अपने हिसाब से, ठीक है। तो ये हो गया आपके यूके में। ऑस्ट्रेलिया में इससे पहले, पहले ही बनाया जा चुका था, अभी 2023 में एक्ट पास हुआ है कहाँ पे? यूके में, यूनाइटेड किंगडम आपका, ठीक है, याद रखिएगा। वैज्ञानिकों ने किस ग्रह के चंद्रमा एनसेलेडस पर जीवन के निर्माण के लिए एक महत्वपूर्ण अणु हाइड्रोजन साइनाइड की पहचान की है? Scientists identify hydrogen cyanide, a vital molecule for the formation of life on Enceladus, a moon of, ये किसका चंद्रमा है आपका एनसेलेडस, जहां पे हमें मिला है हाइड्रोजन साइनाइड, जो कि लाइफ के लिए क्या है, बहुत ज्यादा वाइटल मॉलिक्यूल है। तो याद रखिएगा ये है आपके शनि का, सैटर्न, ठीक है, सैटर्न का है आपके, शनि का है। शनि में कितने हैं वैसे तो आपके बासठ मून है, 62 है, है ना, उनमें से आपका एक है एनसेलेडस। याद रखिएगा ये एनसेलेडस जो है, एनसेलेडस यहाँ पे मिला है हाइड्रोजन साइनाइड। अब आप सोचिए कि जैसे हम, हमें भी पता है कि हमारे आसपास बहुत सारे क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, है ना, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो हमें दिखते नहीं है और इतने सारे हैं कि हमें पता भी नहीं है, शायद अभी इतने भी छोटे हो सकते हैं, बहुत सारे हमने खोजे भी, अभी हम खोज भी नहीं पाए हैं। तो ऐसे ही क्योंकि वहां पे हाइड्रोजन साइनाइड मिला है तो ऐसे ही पॉसिबल है वहां पे लाइफ फॉर्म किसी भी फॉर्म में हो सकती है, जरूरी नहीं है कि एलियन हमें अपने टाइप का ही कोई मिले, किसी भी फॉर्म में, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के फॉर्म में भी होने की संभावना है, ठीक है। यहाँ पे जो नासा का एक कैसिनी है, कैसिनी, ये आपका क्या था, ये आपका सैटेलाइट जिसने बताया हमें उसके बारे में जानकारी दी, ठीक है, शनि के बारे में, सैटर्न के बारे में। तो याद रखिएगा शनि का एक मून है, चंद्रमा है इंसेलेडस, जहां पे हमें क्या मिला है, हाइड्रोजन साइनाइड, जिसके आपका क्या है, ये वाइटल मॉलिक्यूल है लाइफ फॉर्म का, ठीक है। मतलब हम आ, मतलब आपके जो एलन मस्क हैं वो मार्स में कॉलोनी जरूर बसाना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे ज्यादा चांसेस हैं आपके इंसेलेडस में, है ना, ज्यादा चांसेस हैं लाइफ फॉर्म होने के। भारत जीपीटी कार्यक्रम के लॉन्च के लिए कौन सा संस्थान रिलायंस जियो के साथ सहयोग कर रहा है? Which institute is collaborating with Reliance Jio for the launch of Bharat GPT program? याद रखिएगा भारत जीपीटी की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो भारत जीपीटी जैसे हमारा चैट जीपीटी, वैसे हम भारत जीपीटी ला रहे हैं इंडिया के लिए। वैसे उसके अलावा आपने देखे हैं अलग-अलग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्या आ गए हैं, सॉफ्टवेयर आ गए हैं अलग-अलग फील्ड में हेल्प करने के लिए। तो यहाँ पे जो आपका रिलायंस जियो है वो किसके साथ सहयोग कर रहा है, याद रखिएगा ये है आपका आईआईटी मुंबई के साथ, ठीक है। तो हमारा जो आईआईटी मुंबई है वो हेल्प कर रहा है आईआईटीएम मुंबई, ये रिलायंस जियो के साथ काम कर रहा है भारत जीपीटी में। इसके अलावा एक आपको कृत्रिम भी मिलेगा, ये ये भी आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सॉफ्टवेयर पे ही आधारित है और ये आपका यूनिकॉर्न भी बन चुका है भारत का, है ना। तो एक कृत्रिम भी याद रखिएगा। उसके अलावा भा-, भारत जीपीटी हम बना ही रहे हैं आईआईटी मुंबई और रिलायंस जियो के साथ में सहयोग से, ठीक है, याद रखिएगा। उसके अलावा हमने क्या पढ़ा, हमने एक पढ़ा था कि माइक्रोसॉफ्ट जो है एक लाख लोगों को एआई टेक्नोलॉजी में क्या देगा, स्किल देगा, ठीक है, किसके अंतर्गत, आपका एआई ओडिसी पहल के अंतर्गत। फिर भारत का दूसरा राज्य जहां समान नागरिक संहिता लागू की गई या की जा रही है, the second state in India where uniform civil code was implemented, ठीक है, तो अभी यहाँ पे की जा रही है, कहाँ पे की जा रही है, तो आपको पता है पहला स्टेट जो था वो था आपका गोवा, दूसरा जो है वो है आपका उत्तराखंड, ठीक है। तो ये आपका उत्तराखंड है जहां की कैबिनेट ने दे दी है मंजूरी कि हम क्या करेंगे, यूसीसी यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करेंगे, और कैबिनेट में मंजूरी भी इसको मिल चुकी है। किस आर्टिकल के अंतर्गत आता है, आर्टिकल 44, है ना, आर्टिकल 44 के अंतर्गत आता है। और गोवा अगर ऐसे देखा जाए कि स्वतंत्रता के बाद किस राज्य में लागू हो रहा है, तो आपका फिर उत्तराखंड पहले नंबर पे आएगा। क्यों? क्योंकि गोवा जब बना था उसमें सिविल कोड आपका लागू था पहले से ही, पुर्तगालियों ने अपने टाइम पे यूनिफॉर्म सिविल कोड ही लागू कर रखा था वहां पे, ठीक है। तो जब गोवा बना था राज्य तो वहां ऑलरेडी लागू था, इसलिए अगर आए कि स्वतंत्रता के पश्चात या फिर ऐसे कि भारत में किसी कैबिनेट ने, अ, ये अधि मतलब पास करवा के लागू किया है यूसीसी, तो कहाँ पे किया है, तो ये आपका आएगा उत्तराखंड, ठीक है। तो यहाँ पे कैबिनेट ने मंजूरी दी उत्तराखंड में, गोवा में पहले से लागू था, लेकिन ओवरऑल की बात करें तो गोवा पहला राज्य हो गया, उत्तराखंड आपका दूसरा राज्य हो गया जहां पे समान नागरिक संहिता आपका यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने की बात आ चुकी है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। फिर मंगोलिया में जड आपातकाल किससे संबंधित है? ये आपका जो डी है ये आपका साइलेंट है, जेड और कहीं कहीं पे जेड यू डी भी लिखा रहता है। Z emergency in Mongolia is related to अत्यधिक ठंडा मौसम, अत्यधिक गर्म मौसम, जंगल की आग या भारी वर्षा, heavy rainfall, forest fire, extreme hot weather या एक्सट्रीम कोल्ड वेदर। याद रखिएगा मंगोलिया वाले इलाके की हम बात कर रहे हैं, तो क्या हो सकता है? अत्यधिक ठंडा मौसम, एक्सट्रीम कोल्ड वेदर। यहाँ पे मतलब ये वर्ड जो है मंगोलियन शब्द है आपका, ये आपका जेड, याद रखिएगा इसका क्या मतलब है, यहाँ पे माइनस थर्टी डिग्री से भी नीचे जो है वो टेम्परेचर चला जाता है और बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग क्या चलती है, कोल्ड विंड चलती है, कोल्ड विंड।
कोल्ड विंड चलती है, बहुत ही ज्यादा खराब टेम्परेचर हो जाता है, जिसकी वजह से स्पेशली वहां के जो रूरल एरिया है मंगोलिया के, वहां खाने की और बहुत सारी चीजों की क्या हो जाती है, कमी पड़ जाती है। स्पेशली बच्चों पे ज्यादा, बहुत ज्यादा इसका इफेक्ट पड़ता है। डब्ल्यू एच ओ भी यहाँ पे क्या कर रहा है, हेल्प कर रहा है मंगोलिया की, क्योंकि जैसे जैसे क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो ये सिचुएशन कहीं पे बहुत ज्यादा गर्मी, कहीं पे बहुत ज्यादा ठंडी, ये सिचुएशन धीरे धीरे क्या हो रही है, एक्सट्रीम हो रही है। तो मंगोलिया में जो आपका जेड वर्ड है, याद रखिएगा, ये एक्सट्रीम वेदर कंडीशन से, एक्सट्रीम कोल्ड वेदर कंडीशन से रिलेटेड है, ठीक है। जहां पे बहुत ज्यादा एक्सट्रीम क्या चलती है, हवाएं चलती हैं ठंडी ठंडी, बर्फ जो है, मतलब एक लेयर जो उसकी बर्फ की पहले होती थी उससे कहीं मोटी मोटी लेयर जमी होती है उस इलाके में, माइनस थर्टी डिग्री से भी ज्यादा नीचे टेम्परेचर चला जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये आपके एनवायरनमेंट से और क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड हो गया ये आपका क्वेश्चन। सिंहस्थ मेला 2028 के लिए किन संभागों को धार्मिक आध्यात्मिक सर्किट के रूप में विकसित किया जाएगा? Which divisions will be developed as religious spiritual circuits for Simhastha Mela 2028? Last lecture में आपको मैंने बताया था कि ये लगभग आपके 27 मार्च से लेके 27 मई तक जाने वाला है ये पूरा मतलब कार्यक्रम आपका, है ना। तो इसमें आप देखेंगे कि चाहे हम जी ट्वेंटी की बात करें, यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम, चाहे हमने जी ट्वेंटी की बात करी, अब हमें पता है कि आपके कुंभ मेले में बहुत करोड़ों में जनसंख्या आने वाली है। अब करोड़ों में जनसंख्या जब मध्य प्रदेश में आएगी तो मध्य प्रदेश की जो आपके सरकार है उसका क्या मोटिव रहेगा कि जब आ ही रही है एक जगह पे तो आसपास की जितनी लोकेशन है वहां भी घूम के चली जाए, छुट्टी मनाने जब आ ही रही है तो। तो हम देख रहे हैं यहाँ पे किसकी, यहाँ पे हम उज्जैन वाले इलाके की बात करें तो उज्जैन में फिर आसपास के जितने हैं, जैसे कि हम यहाँ पे मंदसौर में पशुपतिनाथ जी की बात करें, उसके अलावा इधर नीचे बात करें कहाँ पे, खंडवा में हो गया, खरगोन में हो गया, जैसे आपके ओमकारेश्वर, महेश्वर, इन स्थानों में भी घूमते हुए लोग जाएं, है ना। धार्मिक आध्यात्मिक जितने भी वहां के आपके धुनी वाले बाबा हैं, तो जितने भी वहां पे स्थल पड़ते हैं वो घूम घाम के लोग जाएं। तो याद रखिएगा यहाँ पे अगर हम बात करें कि किस संभाग को विकसित किया जा रहा है, तो एक उज्जैन तो आपका किया ही जाएगा, तो उज्जैन है तो मतलब ये हो गया, ये कैंसिल, और आपका ये तीनों बचे। उसके अलावा फिर बात आती है कि उसके अलावा दूसरा कौन सा किया जाएगा। यहाँ पे एक ऑप्शन भोपाल भी है। मान लीजिए आपको आंसर नहीं पता कि इंदौर, भोपाल, उज्जैन तीनों करेंगे कि नहीं करेंगे, तो याद रखिएगा ये पूरा जो इलाका है ये कनेक्टेड है। ये भोपाल वाले इलाके में अगर हम बात करें तो जैसे आपके, अ, सांची हो गया, उसके अलावा आपके जैसे महल वगैरह हो गए, तो इसमें आप देखेंगे सर स्पिरिचुअल वाला ऐसा कुछ नहीं है जो हम इतना बड़ा इलाका मतलब क्या करें उसको भी प्रमोट करें। तो हमने दो जिले ले रखे हैं, कौन कौन से, ये आपका इंदौर है और दूसरा है आपका उज्जैन। तो इंदौर, क्यों इंदौर वाला ये पूरा संभाग मैंने आपको नीचे बताई, महेश्वर हो गया, आपका ओमकारेश्वर हो गया, ठीक है, धुनी वाले बाबा हो गया, इसके अलावा ऊपर पशुपतिनाथ मंदिर हो गया। तो हमने दो जो आपके संभाग है उनको लेके रखे और पूरे इलाके में अच्छे से रोड बनाना, कनेक्टिविटी अच्छे से देना, हर चीज प्रोवाइड करना, जिससे लोग आए तो फिर आसपास के फिर इलाके घूम कर ही जाए, ठीक है। तो याद रखिएगा। और ये आपने देखा जी ट्वेंटी में भी हमने किया, इंडिया लेवल पे अलग-अलग मीटिंग हमने अलग-अलग जगह पे रखी। मध्य प्रदेश में जितनी भी फेमस जगह थी, भोपाल हो गया, इंदौर हो गया, खजुराहो हो गया, तीनों जगह पे हमने मीटिंग रखवाई जिससे ज्यादा से ज्यादा बाहर के लोग आए और घूम कर जाएं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कि हम हमेशा ये क्यों करते हैं, ये आपके मेंस में लिखने के लिए काम आएगा कि हम यहाँ पे टूरिज्म को बढ़ावा देते हैं। टूरिज्म, टूरिज्म से अच्छा खासा पैसा आता है सरकार को, तो याद रखिएगा ये सारी चीजें हम किसके लिए कर रहे हैं, टूरिज्म के लिए कर रहे हैं। ये आपका इंदौर और उज्जैन संभाग जो है उसको किसकी तरह विकसित किया जाएगा, धार्मिक आध्यात्मिक सर्किट की तरह, ठीक है। एवरेस्ट बेस कैंप पर पहुंचकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाली दो वर्षीय सिद्धि मिश्रा का संबंध किस जिले से है? दो टू वर्षीय Siddhi Mishra who made a world record by reaching Everest base camp belong to which district. समझ रहे हैं आप, दो साल की हैं हमारी सिर्फ सिद्धि मिश्रा जी और कहाँ पहुंच गई हैं, एवरेस्ट के बेस कैंप, बेस कैंप पे। कितना ज्यादा वहां पे आप समझ सकते हैं वो ठंडा इलाका होता है, वहां पे दो साल की बच्ची कितना ज्यादा मतलब अब छोटे-छोटे बच्चों को आप समझ रहे हैं कि घर से बाहर नहीं निकलने देते हम अगर टेम्परेचर सही नहीं रहता है तो। तो ये चीज हमारे मध्य प्रदेश के सिद्धि मिश्रा जी ने कर ली है। कहाँ की है, तो ये है भोपाल की, याद रखिएगा। वैसे इनकी माता जो है भावना जी, भावना डेहरिया, ये हमारी क्या है एवरेस्ट तक जा चुकी हैं। तो ये जो है ये छिंदवाड़ा जिले की है। तो भावना जी के बारे में पूछा जाए तो छिंदवाड़ा जिले की है। अगर सिद्धि मिश्रा जी के बारे में पूछा जाए तो ये कहाँ की है, ये भोपाल की है, ठीक है। फिर भारत में गेल की पहली लघु स्तरीय तरलीकृत प्राकृतिक गैस इकाई मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में स्थापित की गई है? GAIL's first small scale liquefied natural gas unit in India has been set up in which region of Madhya Pradesh. तो गेल की एक यूनिट हमारे यहाँ भी है। अब आपको बस ये पता होना चाहिए कि हमारे यहाँ कहाँ पे है गेल की यूनिट, उससे आप सीधे पता लगा लेंगे कि जहां भी मध्य प्रदेश में गेल की यूनिट है वहीं हमने क्या किया होगा, ये लिक्विफाइड नेचुरल गैस यूनिट बनाया होगा। कहाँ पे है, ये है आपके विजयपुर गुना वाले इलाके में। तो याद रखिएगा अगर जिला पूछता है तो जिले में हो जाएगा गुना, अगर स्थान पूछता है तो ये हो जाएगा आपका विजयपुर, ठीक है। आपका गेल का पहला small scale liquefied natural gas unit है ये। मध्य प्रदेश के किस उत्सव में 1400 से अधिक कथक कलाकारों ने एक साथ प्रस्तुति देकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया? In which festival of Madhya Pradesh more than 1400 Kathak artist performed together and created a Guinness World Record. इस टाइम पे Madhya Pradesh Guinness world record बहुत सारे बना रहा है। जैसे कि एक कथक हमने 1400 प्लस जो कथक आर्टिस्ट थे उन्होंने एक साथ प्रस्तुति दी और गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। इसके अलावा एक तबला वाला भी है आपका, तबला, तबला वादक जो थे उन्होंने भी एक साथ बहुत सारे लोगों ने तबला बजाकर क्या बनाया, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। तो याद रखिएगा किसमें बनाया, ये है आपके खजुराहो नृत्य उत्सव में, ठीक है। आपका खजुराहो नृत्य उत्सव वैसे भी आपको पता है, हमारे अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो खजुराहो जो आपका महोत्सव है काफी ज्यादा ये बड़ा मनाया जाता है, है ना। तो यहीं पे खजुराहो महोत्सव में ही हमने क्या किया है, कथक एक मतलब आपका ऐसे मानिए कि ये कथक जो है, ये कथक महोत्सव जो है उसके अंतर्गत इतने सारे लोग 1400 प्लस लोगों ने क्या किया, एक साथ प्रस्तुति दी और वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। उसके अलावा अगर तबला रिकॉर्ड के बारे में पूछता है कि बहुत सारे लोगों ने एक साथ तबला बजाकर रिकॉर्ड बनाया, कौन सा राज्य है, तो हमारा मध्य प्रदेश ही है, ठीक है, याद रखिएगा। फिर संगीत नाटक अकादमी 2023 द्वारा हिंदुस्तानी संगीत गायन के लिए किसे पुरस्कृत किया गया है? Who has been awarded for Hindustani music singing by Sangeet Natak Akademi 2023? ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि मध्य प्रदेश की है हमारी संगीत नाटक अकादमी में हिंदुस्तानी, याद रखिएगा हम हिंदुस्तानी म्यूजिक के लिए बोल रहे हैं यहाँ पे, सौम्या सुब्रमण्यम, कलापिनी कोमकली या वरुण पाल। याद रखिएगा ये है हमारी कलापिनी कोमकली जी। कोमकली जी जो है वो पुत्री है, किसकी पुत्री है? कुमार गंधर्व की, कुमार गंधर्व की। अब कुछ लोगों को लगेगा कि कुमार गंधर्व में मतलब इनका नाम और कोमकली जी का नाम तो मैच ही नहीं कर रहा, तो एक्चुअल में कुमार गंधर्व जी का नाम क्या था, यहाँ पे था आपके शिवपुत्र सिद्धराम कोमकली। तो इनका जो ओरिजिनल नाम है, आप कई बार ये टेस्ट सीरीज वगैरह में भी देखते हैं कि कुमार गंधर्व का ओरिजिनल नाम क्या है, तो वहां पे शिवपुत्र आता है। एक्चुअली अगर पूरा नाम देखें तो शिवपुत्र है, उसके बाद सिद्धराम है और कोमकली है। तो ये कोमकली जो है, कोमकली जी हमारी कुमार गंधर्व जी की पुत्री हैं। और कुमार गंधर्व आपको पता है कहाँ से रिलेटेड थे, देवास से रिलेटेड थे, और इनके नाम पे हम अवार्ड्स वगैरह भी देते हैं, काफी ज्यादा फेमस है हमारे कुमार गंधर्व जी। तो याद रखिएगा कोमकली जो है, कोमकली जी, इनको क्या मिला है 2023 का संगीत नाटक अकादमी में क्या मिला है, पुरस्कार मिला है हिंदुस्तानी गायन के लिए, ठीक है। तो ये हिंदुस्तानी म्यूजिक के लिए मिला है। बहुत सारी कैटेगरी होती है और अलग-अलग लैंग्वेज के लिए होती है, तो ये इसलिए मैंने आपको बताया कि हिंदुस्तानी म्यूजिक जरूर याद रखिएगा, ठीक है। कलापिनी कोमकली, आप कोमकली से रिलेट कर सकते हैं कि कोमल सी कली है हमारी कुमार गंधर्व जी की पुत्री, ठीक है। तो कोमल सी कली और कुमार गंधर्व भी हमारे कोमल से ही थे, तो उनका नाम था शिवपुत्र, शिवपुत्र थे लेकिन बहुत ज्यादा कोमल से थे, तो शिवपुत्र सिद्धराम कोमकली, ठीक है। याद रखिएगा क्योंकि कुमार गंधर्व इंपॉर्टेंट है और आपको पता है कि प्रीलिम्स में सीधे-सीधे टॉपिक दिया हुआ है, हमारे यहाँ के जितने भी साहित्यकार हैं और जितने भी मतलब कला संस्कृति से रिलेटेड हैं लोग, फेमस लोग, तो ये आपकी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं वहां पे, ठीक है।
एक जिला एक उत्पाद में शामिल पंजादरी का संबंध किस जिले से है? पंजादरी कहीं कहीं पे आपको पुंजादरी भी मिलेगा। Panjadari included in one district one product is related to which district? जिला पूछा हुआ है, ओडीओपी में आपके वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में भी ये शामिल है। पंजादरी कहाँ से रिलेटेड है? ये रिलेटेड है आपके सीधी से। सीधी से आपका जो सिहावल विकास खंड है वहां पे है, ये काफी ज्यादा फेमस है, अभी आपको करंट में देखने के लिए मिलेगा, इसलिए मैंने पूछा ओडीओपी में है, उसके साथ साथ किस जिले से संबंधित है? सीधी जिले से संबंधित है। जैसे हमने रियावन लहसुन देखी थी रतलाम की, तो आपको करंट में रही है, उसके बाद फिर हमने जीआई टैग दे दिया, तो फिर करंट अफेयर में आप पढ़ते हैं, इसलिए याद रखिएगा कि हम पंजादरी के बारे में भी अभी करंट न्यूज में हमने देखा है काफी ज्यादा अच्छी मतलब बढ़ोतरी की है, काफी डिमांड भी इसकी बढ़ी है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। कहाँ है? जो आपकी पंजा है, पंजा, पंजा मतलब आप वैसे बिल्ली का पंजा या कुत्ते का पंजा भी कर सकते हैं। पंजा मारने वाले लोग जो होते हैं वो दिखते सीधे हैं लेकिन होते नहीं है, ठीक है, सीधे दिखते हैं लेकिन पंजा मारने वाले लोग सीधे दिखते हैं लेकिन होते नहीं है, ठीक है। सिहावल चाहे तो रिलेट कर सकते हैं, सिंह के समान होते हैं लेकिन चाहे तो नहीं भी कर सकते, ठीक है। सीधी जिला जरूर याद रखिएगा, पंजादरी। और वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में भी ये शामिल कर लिया गया है। मध्य प्रदेश के किस स्थान पर गौ सफारी विकसित करने की योजना बनाई गई है? At which place in Madhya Pradesh has a plan been made to develop cow safari? ठीक है, यहाँ पे आपकी क्या है, काऊ सफारी, ऐसे काऊ सफारी भी आ सकता है या गौ सफारी भी आ सकता है। तो ये जो हमारी गाय की सफारी है वो कहाँ पे हम बना रहे हैं? मैहर, पांढुर्णा, चित्रकूट, अमरकंटक। याद रखिएगा ये चित्रकूट वाले इलाके में हम बना रहे हैं, चित्रकूट आपके सतना वाले जिले में पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे चित्रकूट में हम क्या बना रहे हैं, गौ सफारी बना रहे हैं। उसके अलावा गौ अभ्यारण्य जो है, एक तो आपको कहाँ मिलेगा, आगर मालवा में मिलेगा कामधेनु गौ अभ्यारण्य। उसके अलावा हम एक मतलब गाय के संरक्षण के लिए और बसामन मावा रीवा वाले इलाके में भी कर रहे हैं। तो याद रखिएगा ये गौ सफारी हम कहाँ पे बना रहे हैं, चित्रकूट, ठीक है। चित्रकूट का आप चाहे तो मतलब यहाँ पे चित्र से भी कर सकते हैं, चित्र की गाय के जो गाय सफारी में हर जगह गाय के चित्र लगे रहेंगे, मतलब अलग अलग वहां पे फोटो लगी रहेगी गाय की कि ये गाय ये गाय यहाँ पे हमारे यहाँ है गाय सफारी में, ठीक है। तो याद रखिएगा ये हमारे चित्रकूट में हम क्या बनाने वाले हैं, गौ सफारी, गायों के संरक्षण के लिए। अच्छा, इसके अलावा एक चीज याद रखना है आपको कि जो आपका ये वाला वर्ष है, जो हिंदू वर्ष चालू हुआ है आपका हिंदू वर्ष, इस वर्ष में जो हमारे सीएम है मोहन मोहन यादव जी ने, उन्होंने क्या किया कि इसको गौ रक्षा वन, जो गौ रक्षा जो आपका वर्ष है उसको मतलब इस हिंदू वर्ष को गौ रक्षा वर्ष की तरह मनाने की क्या की है, घोषणा की है कि मतलब हम यहाँ पे क्या करेंगे, गायों की रक्षा करेंगे। तो गायों से रिलेटेड आपको भी पता है, हम मध्य प्रदेश में अगर देखें तो बहुत सारी चीजें कर रहे होते हैं, गाय सफारी हो गई, गाय अभ्यारण्य हो गया, उसके अलावा गौ रक्षा वर्ष भी हम मना रहे हैं इस साल, ठीक है।
पांचवा हेलीकॉप्टर और स्मॉल एयरक्राफ्ट सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया था? Where was the fifth helicopter and small aircraft conference 2023 held? इसका नाम आपका मिल सकता है हेली शिखर सम्मेलन। अगर ये इतना पूरा नाम नहीं देगा हेलीकॉप्टर और स्मॉल एयरक्राफ्ट सम्मेलन, या हेली शिखर सम्मेलन भी पूछ सकता है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये कहाँ हुआ था, इस बार ये हुआ था आपके खजुराहो में, ठीक है, खजुराहो में हुआ था। इसके अलावा आपको पता है कि जैसे हम नई अगर चीजों की बात करें कि नई नई चीजें मध्य प्रदेश में क्या हो रही हैं, तो एक तो हमारे यहाँ हेली शिखर हुआ, हेलीकॉप्टर और स्मॉल एयरक्राफ्ट का हमारे यहाँ सम्मेलन हुआ खजुराहो में। खजुराहो में याद रखिएगा क्या है, हेलीपैड है अपना, है ना। तो खजुराहो में आराम से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे कोई भी सम्मेलन करवा सकते हैं। खजुराहो हमने सम्मेलन करवाया और लोगों को बोला खजुराहो के जाके बढ़िया मंदिर वंदिर देखो, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल है। तो खजुराहो में हमने करवाया हेलीकॉप्टर स्मॉल एयरक्राफ्ट सम्मेलन। और वैसे भी आप चाहें तो इमेजिन कैसे कर सकते हैं कि हमारा यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है और थोड़ा दूर भी है, तो हम क्या करेंगे, स्मॉल जो आपके एयरक्राफ्ट है उसके द्वारा हम खजुराहो घूमने जा सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए हमने वहीं पे सम्मेलन कराया। इसके अलावा अगर हम ड्रोन मेला की बात करें, अगर नई चीजों की बात करें तो एक हेली शिखर हुआ हमारे मध्य प्रदेश में। ड्रोन मेला की बात करें तो ड्रोन मेला कहाँ हुआ था, ये ग्वालियर में हुआ था, है ना। तो ड्रोन मेला, फिर ड्रोन स्कूल भी हमने ग्वालियर में चालू की। तो जितनी भी नई चीजें हैं, ड्रोन अभी जैसे जो आपके ज्योतिरादित्य सिंधिया हैं उनकी वजह से नई नई चीजें हो रही हैं मध्य प्रदेश में। तो एक हुआ आपका हेली शिखर सम्मेलन, एक हुआ आपका ड्रोन मेला यहाँ पे, है ना, ग्वालियर वाले इलाके में। हेलीकॉप्टर वाला कहाँ हुआ था, खजुराहो वाले इलाके में, ठीक है। तो याद रखिएगा ये हेलीकॉप्टर और small aircraft Khajuraho. Wild life protection safety of India जारी द्वारा द्वारा जारी यहाँ पे है, द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार बाघों की मृत्यु के मामले में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? According to the report released by wild life protection safety of India, what is the rank of Madhya Pradesh in terms of death of tigers? अगर हम बात करें कि टाइगर सबसे ज्यादा कहाँ है, तो कहाँ है, मध्य प्रदेश में, है ना। टाइगर स्टेट हम बोलते हैं, तेंदुआ स्टेट, लेपर्ड स्टेट भी बन गया है। लेकिन इसके साथ जानिए, ये भी याद रखिएगा कि मध्य प्रदेश में बाघों की मरने की संख्या भी बहुत ज्यादा है। तो किस रैंक पे आता है याद रखिएगा, पहले पे नहीं है, ये दूसरे नंबर पे है। पहले पे बात करें तो ये आपका आता है महाराष्ट्र, मतलब सबसे ज्यादा डेथ कहाँ पे हो रही है बाघों की, महाराष्ट्र में हो रही है, जैसे हमारे नीचे पड़ोसी राज्य में ही हो रही है। सेकेंड नंबर में आता है आपका मध्य प्रदेश, जहाँ पे टाइगर की सबसे ज्यादा मृत्यु हो रही है। यहाँ पे एक चीज आप देखेंगे, जैसे वेब सीरीज वगैरह में भी दिखाता है कि टाई मतलब जितने भी जानवर हैं जिनकी स्किन या किसी और चीज के लिए कितना ज्यादा उनको मारा जाता है ना। तो ये हमारे यहाँ संख्या जरूर बढ़ रही है, लेकिन ये चीज है कि हमारे यहाँ जो डेथ है वो भी कम करने की जरूरत है। आपको भी पता है जैसे हमारे यहाँ चीते लाए गए तो बहुत सारे चीतों की डेथ भी हो गई अलग-अलग रीजन से, है ना। तो ये है प्रोटेक्शन जरूरी है हमारा, याद रखिएगा। सबसे ज्यादा अगर बात करें तो कहाँ डेथ हुई है, महाराष्ट्र में। उसके बाद महाराष्ट्र, मुंबई आप चाहें तो रिलेट कर सकते हैं, है ना, कि मुंबई में लोग ज्यादा डिमांड करते हैं इन सारी चीजों की, तो ज्यादा डेथ हुई है।
Madhya Pradesh में दूसरे नंबर पे है आपका in terms of death of tiger, ठीक है। और वैसे क्या है, हमारा मध्य प्रदेश में जनसंख्या ज्यादा है सबसे ज्यादा, तो टाइगर स्टेट भी है अपना मध्य प्रदेश। और ये आपका wild life protection safety of India, ये आपका एनजीओ टाइप का वर्क करता है। देश की पहली भवभूति संस्कृत पीठ की स्थापना किस विश्वविद्यालय में की जाएगी? In which university will the state first Bhavbhuti Sanskrit chair be establish? Sanskrit पीठ है ना, चेयर पीठ जो है आपकी कहाँ स्टैब्लिश की जाएगी? याद रखिएगा आपके अभी 2023 में ही शायद क्वेश्चन पूछा गया था पीठ के बारे में कि कौन सी पीठ किस आपके विश्वविद्यालय में स्थापित है। तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, अभी करंट में ऐड भी हुआ है इसलिए और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो याद रखिएगा संस्कृत पीठ जो है हम कहाँ कर रहे हैं, ये जीवाजी विश्वविद्यालय में, ठीक है। तो ये हम कर रहे हैं आपके जीवाजी विश्वविद्यालय, कहाँ मिलेगा आपको? ग्वालियर। तो ग्वालियर में हम कर रहे हैं संस्कृत पीठ, भवभूति संस्कृत पीठ की स्थापना। और यहाँ पे ये भी याद रखना है, रिलेट कैसे कर सकते हैं हम, संस्कृत की बात कर रहे हैं ना, संस्कृत पढ़ाएंगे तो संस्कृत किसको पढ़ाएंगे हम, जीवा जी को पढ़ाएंगे, जीवा जी को संस्कृत पढ़ाएंगे, ठीक है। जीवा, अगर आपको जीवाजी याद रहता है तो आपको ये तो पता ही चल जाएगा कि हम ग्वालियर की बात कर रहे हैं। अगर जीवाजी नहीं याद रखता तो आप क्या कर सकते हैं, ग्वालियर को भी रिलेट कर सकते हैं कि संस्कृत जो है हम ग्वालों को पढ़ा रहे हैं, ग्वाल बाल जो है ग्वालियर का, हम ग्वालियर का क्या बनाते हैं, ग्वाल बाल, तो हम ग्वाल बालों को पढ़ा रहे हैं संस्कृत। तो भवभूति संस्कृत पीठ जो है वो आपके कहाँ स्थापित हो रही है, जीवाजी विश्वविद्यालय ग्वालियर में, ठीक है। रिलेट जरूर करते जाइएगा हर एक चीज, क्योंकि आप जब बहुत सारी पीठ पढ़ेंगे एक साथ कि मतलब अलग-अलग पीठ किस किस विद्यालय में कौन सी पीठ है, तब थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है। तो इसलिए भवभूति संस्कृत पीठ, संस्कृत हम पढ़ा रहे हैं किसको, ग्वाल बालों को और जीवाजी को, ठीक है। इंटरनेशनल वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्रेंस का आयोजन किस राष्ट्रीय उद्यान में किया गया था? In which national park was the international wild life conference organised? तो ये अगर हम wild life, international wild life conference की बात करें तो इंटरनेशनल लेवल पे अगर हम कुछ करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे याद रखिएगा, अगर मान लीजिए आपको नहीं पता और आपको यहाँ पे तुक्का मारना पड़ जाए तो क्या करेंगे आप? हम बात कर रहे हैं यहाँ पे इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस की, ठीक है, इंटरनेशनल वाइल्ड लाइफ। अब हम बात करें अगर कि मध्य प्रदेश में ऐसा कौन सा राष्ट्रीय उद्यान हो सकता है जहां पे हम कोई इंटरनेशनल लेवल का कॉन्फ्रेंस करवा सकते हैं, तो देखिए सतपुड़ा, पेंच, कान्हा, बांधवगढ़, इनमें से जो सबसे सटीक होना चाहिए वो कौन सा, आपके कान्हा राष्ट्रीय उद्यान। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान सबसे बड़ा है, सबसे अच्छा है, वहां बहुत सारी चीजें, वैरायटी ऑफ जो जानवर एनिमल्स हैं वो भी ज्यादा हैं। तो ये अगर हम कोई इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस करवाएंगे तो हम कहाँ करवाएंगे, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में, कान्हा नेशनल पार्क में, ठीक है। तो अगर आपसे नहीं भी आता है, आप इनडायरेक्टली भी फिर सोचना चाहें ना, तो आप इसी डायरेक्शन में सोचेंगे कि भाई कान्हा सबसे ज्यादा फेमस है, चांसेस है कि इंटरनेशनल लेवल का अगर हम कुछ कर रहे हैं तो कान्हा में कर रहे होंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा कान्हा राष्ट्रीय उद्यान आपका जहां पे इंटरनेशनल वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्रेंस हुआ था, ठीक है।
और वैसे भी कान्हा के बारे में नई नई चीजें आप पढ़ते ही रहते हैं, भूर सिंह जो है बारासिंगा उसके बारे में आप पढ़ते हैं, है ना। तो जितनी भी नई चीजें करंट में आप पढ़ते हैं, क्योंकि ये सारी चीजें दो, जैसे भूर सिंह के बारे में दो तीन साल बाद भी पूछा जा सकता है कि पहला मस्कट किस राष्ट्रीय उद्यान ने अपना अडॉप्ट किया था, तो ये आपको पता रहना चाहिए। और वैसे भी आपने अगर एक दो बार पढ़ा तो याद ही होगा Bhur Singh the Barasingha Kanha national park से रिलेटेड। Madhya Pradesh रिपोर्ट कार्ड 2003-23 का अनावरण मध्य प्रदेश के किस जिले में किया गया? मध्य प्रदेश रिपोर्ट कार्ड 2003 से 23 was unveiled in which district of Madhya Pradesh. यहाँ पे हम बात करें 2003 से 2023 तक का कि इन 10 सालों में मध्य प्रदेश ने कैसा परफॉर्म किया, उसके लिए आई हमारी एक मध्य प्रदेश की रिपोर्ट। जैसे आपका रिपोर्ट कार्ड आता है सेम वैसे ही इसका रिपोर्ट कार्ड आया 2003 से 23 तक के लिए, ठीक है, तीन से ते, आपके तेईस तेईस तक के लिए, ये 20 साल तक का हो गया, सॉरी। तो आपके 2003 से 23 तक के लिए क्या हुआ, हमने यहाँ पे एक रिपोर्ट कार्ड हम लेकर आए। तो यहाँ पे पूछा हुआ है कहाँ पे हमने इसका अनावरण किया, याद रखिएगा ये किया था भोपाल में। और इसमें क्या-क्या चीजें हुई कि हमने पिछले 20 साल में क्या-क्या चीजें की, तो सबसे पहले कि भैया ये जो अपने 10 साल हैं, पिछले 10 दशक में हमने क्या किया, हमने गरीबी को है 10%, गरीबी लगभग 10% हमने कम की, ठीक है। तो इतने लंबे टाइम ने हमें क्या किया, गरीबी कम की। और आप वैसे भी देखेंगे इंडिकेटर्स अलग-अलग, स्वास्थ्य में हम अच्छा कर रहे हैं, शिक्षा में हम अच्छा कर रहे हैं, उसके अलावा mother mortality rate, child mortality rate, सारी चीजों में हम अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो यहाँ पे रिपोर्ट कार्ड में यही अलग-अलग चीजें आई कि आप स्वास्थ्य में कैसा कर रहे हैं, शिक्षा में कैसा कर रहे हैं, गरीबी में आपने लगभग बताया कि 10% कम हो गई है गरीबी आपकी पिछले 20 सालों में, ठीक है। तो याद रखिएगा रिपोर्ट कार्ड कहाँ जारी किया हमने, भोपाल में। तो भोपाल में हमारे सीएम वगैरह रहते हैं, तो अगर हम रिपोर्ट कार्ड जारी भी करेंगे तो कहाँ करेंगे, भोपाल में ही करेंगे, मध्य प्रदेश का रिपोर्ट कार्ड, ठीक है, क्योंकि सीएम को देंगे उनका रिपोर्ट कार्ड। तो ऐसे आप रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। हाल ही में चर्चा में रही हुकुमचंद मिल का संबंध किस जिले से है? Hukumchand mill which was in discussion recently is related to which district? Hukumchand mill जो है यहाँ अचानक से ये बंद हो गई, तो यहाँ के जो वर्कर हैं उनको मतलब बहुत ज्यादा उनका लॉस हुआ, उनको पेमेंट नहीं हुई, तो फिर सरकार यहाँ पे इंटरफेयर करती है और बहुत सारे जितने भी आपके वर्कर्स रहती हैं उनको पेमेंट वगैरह करवाती है। तो हुकुमचंद मिल का जो है संबंध किस जिले से, याद रखिएगा ये है आपके इंदौर से, ठीक है। हुकुम, वैसे भी हुकुम बहुत चलाते हैं, या हुकुम चलाने वाले आपको कहाँ मिलेंगे, इंदौर में मिलेंगे, ठीक है। तो इंदौर में आपको हुकुम चलाने वाले बहुत सारे मिलेंगे। तो हुकुम चंद जी की मिल कहाँ थी, आपके इंदौर में थी, ठीक है, ये याद रखिएगा।
Madhya Pradesh में निम्नलिखित में से कौन सी अकादमी स्थापित नहीं की गई है? Which of the following academies has not been established in Madhya Pradesh? Madhya Pradesh में आपको पता है अकादमी से रिलेटेड आता है, या तो ईयर पूछ लेता है कि किस ईयर में स्टैब्लिश हुई है, जैसे घुड़सवारी वगैरह के लिए था, एक बार तीरंदाजी के लिए पूछा हुआ है, या तो पूछ लेता है कि कहाँ स्थापित की गई है, है ना, किस ईयर में स्थापित की गई है या कहाँ अकादमी स्थापित की गई है। मैंने क्वेश्चन पूछा है इसमें से कौन सी अकादमी आपको मध्य प्रदेश में नहीं मिलेगी। ब्रेक डांस अकादमी, ई स्पोर्ट्स, जो आपका ई स्पोर्ट्स है, है ना, ई स्पोर्ट्स अकादमी, जिम्नास्टिक अकादमी या गोल्फ अकादमी, तो इनमें से कौन सी नहीं है? याद रखिएगा ये आपके अभी गोल्फ अकादमी नहीं है। गोल्फ अकेडमी अगर सोचे मध्य प्रदेश में अभी नहीं है, जिम्नास्टिक है, ई स्पोर्ट्स है। ये मैंने आपको करंट वाले एक मतलब लेक्चर में बताया भी है कि मध्य प्रदेश ऐसा पहला राज्य है जिसने आपकी जो ऑनलाइन गेमिंग वगैरह है, ई स्पोर्ट्स में क्या आएगा, ई स्पोर्ट्स में आएगा आपका ऑनलाइन गेमिंग वगैरह। तो ऑनलाइन गेमिंग की इंपॉर्टेंस समझते हुए उसको लिए एक अकादमी जो है वो स्टैब्लिश करने का बोला है, ठीक है। तो ये हो गया आपका ई स्पोर्ट्स अकेडमी। उसके अलावा ब्रेक डांस के लिए भी, कि डांस में इतने लोग इंटरेस्टेड रहते हैं, हर एक चैनल पे कुछ ना कुछ मतलब डांस से रिलेटेड आपका चल रहा होता है कंपटीशन, तो मध्य प्रदेश ने इतनी इंपॉर्टेंस समझते हुए ब्रेक डांस अकेडमी भी स्टैब्लिश की है। तो ब्रेक डांस है आपका, ई स्पोर्ट्स है, उसके अलावा जिम्नास्टिक भी है, आपका गोल्फ नहीं है, ये याद रखिएगा, ठीक है। अभी गोल्फ बनने में थोड़ा टाइम लगेगा, थोड़ा मतलब ज्यादा उसमें खर्चा आता है, इसलिए थोड़ा ज्यादा टाइम लगेगा। मुख्यमंत्री स्कूटी योजना का लाभ किसे प्रदान किया जाएगा? Who will be provided the benefit of chief minister scooty scheme? उच्च उच्चतर माध्यमिक कक्षा के मेधावी विद्यार्थियों को, to meritorious students of high secondary class, अनुसूचित जनजातियों के स्नातक विद्यार्थियों को, graduate students of scheduled tribe, दिव्यांग लोगों को, डिसेबल पीपल या ओल्ड पीपल को, वृद्धजनों को। तो आपको बताना है स्कूटी योजना किसके लिए चालू करी गई है, तो याद रखिएगा ये थी उच्चतर माध्यमिक या उच्च माध्यमिक के जो आपके मेरिटोरियस मेधावी विद्यार्थी हैं उनके लिए, फर्स्ट रैंक लाने वालों को। तो यहाँ पे मतलब अगर इतना मोटिवेशन हमें दिया गया होता हमारे टाइम पे, तो मतलब मैं बहुत सारे बच्चों के बिहाफ में बात कर रही हूँ कि पता नहीं कितने लोगों ने टॉप किया होता, इसलिए पढ़ाई की होती है, क्योंकि घर वालों से हम कितना डिमांड करते हैं छोटी मोटी चीजें। यहाँ पे मुख्यमंत्री फ्री में हमें स्कूटी दिलवा रहे हैं, तो स्कूटी के लिए तो फिर कुछ भी कर लेते। तो यहाँ पे जो अब टेंथ ट्वेल्थ वाले हैं बच्चे, तो उनके लिए क्या है, टॉप करने पे ये ऐड किया गया है क्या आपका मेधावी छात्र जो भी हैं आपके, उसके लिए है मुख्यमंत्री स्कूटी योजना, ठीक है। तो स्कूल के बच्चों के लिए, टेंथ ट्वेल्थ के लिए याद रखिएगा। ये मैंने ऑप्शन जो है वो थोड़ा कंफ्यूजिंग इसलिए भी दिए हैं कि अगर आपको एग्जैक्टली नहीं पता कि हम किस फील्ड में दे रहे हैं स्कूटी, तो कंफ्यूजिंग हो सकता है अनुसूचित जनजाति से या जो आपके दिव्यांग लोग हैं उससे भी थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है, है ना। तो याद रखिएगा हम स्कूल्स में दे रहे हैं जो बच्चे आपके सबसे मतलब मेधावी हैं, जो टॉप करते हैं, ठीक है।
फिर सीएजी की रिपोर्ट में मध्य प्रदेश की किस नदी के लिए बढ़ते प्रदूषण के कारण चिंता जताई गई है? The CAG report, in the CAG report concern has been expressed for which river of Madhya Pradesh due to increasing pollution. Pollution तो वैसे आप देख रहे हैं हरी नदी में बढ़ रहा है, है ना, घूम फिर के जितना भी कचरा है आप मतलब देखेंगे जो हम बोलते हैं कि यहाँ पे प्रोसेस हो रहा है, जो आपका गंदा पानी है उसके बाद क्लीन वाटर ही हम छोड़ रहे हैं नदियों में, तो ऐसा तो हो नहीं रहा। अगर देखें प्रैक्टिकली तो सारी चीजें मतलब ऐसा है कि बिल्कुल बहा रहे हैं, सारा पॉल्यूशन जो है उसकी वजह से कैग ने, सीएजी ने जो अपनी एक रिपोर्ट में किस एक नदी के लिए सबसे ज्यादा चिंता जताई है वो है आपकी क्षिप्रा नदी। याद रखिएगा अभी सिंहस्थ भी होने वाला है, क्षिप्रा नदी की हम मतलब साफ सफाई करने के लिए काफी ज्यादा एलोकेशन करेंगे बजट का और उसके लिए काफी काम करेंगे। तो इसमें कैग ने बताया कि भाई यहाँ पे पोल्यूशन बहुत ही ज्यादा बढ़ गया है, इसके लिए हमें कुछ करने की जरूरत है। वैसे तो सब नदियों की प्रॉब्लम है, लेकिन कैग ने रिपोर्ट किसके लिए की है? क्षिप्रा नदी के लिए, क्योंकि आने वाले टाइम पे करोड़ों लोग आने वाले हैं क्षिप्रा नदी में स्नान करने के लिए, तो इसलिए भी ये बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है कि क्षिप्रा नदी पे थोड़ा ध्यान दिया जाए, ज्यादा ध्यान दिया जाए, है ना। तो याद रखिएगा कैग की रिपोर्ट में कौन सी नदी आती है अपनी? क्षिप्रा। क्षिप्रा के लिए चिंता जताई गई है, याद रखिएगा क्षिप्रा नदी के लिए चिंता जताई है कैग ने। उज्जैन वाले इलाके में आपको मिलेगी, जहां पे होने वाला है 2028 में सिंहस्थ मेला। पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए और महिला यात्रियों को सशक्त बनाने के लिए क्वीन ऑन द व्हील महिला बाइकिंग टूर की शुरुआत किस राज्य में की गई है? Queen on the wheel women biking tour has been launched in which state to promote tourism and empower women traveller. अब देखिए ये अभी हम मध्य प्रदेश पढ़ रहे हैं तो आप तो सीधे बात बता ही देंगे कि ये मध्य प्रदेश में किया गया है, लेकिन इसके साथ ही साथ और भी जो राज्य हैं उन्हें ये चीज अडॉप्ट करने के लिए जो आपके सेंट्रल क्या पर्यटन है बोर्ड, उसने बोला कि आप इसको अडॉप्ट करिए, काफी अच्छी चीज है। मध्य प्रदेश ने टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए काफी चीजें करी हैं। अब अभी मैंने शुरुआत में आपको बताया ही कि एक तो हम क्या कर रहे हैं, जी ट्वेंटी में हमने अलग-अलग सिटीज में करवाए थे कॉन्फ्रेंसेस, जिससे वहां पे टूरिज्म प्रमोट हो। उसके अलावा अभी सिंहस्थ में हम क्या कर रहे हैं, रोड डेवलप कर रहे हैं, जो आपका संभाग है, दो संभाग उज्जैन और इंदौर, उसको डेवलप कर रहे हैं एक सर्किट की तरह, आध्यात्मिक सर्किट की तरह। तो ये सारी चीजें, टूरिज्म अवार्ड भी हमें कई बार मिल चुका है। तो ये याद रखिएगा, ये जो टूरिज्म है उसमें हम क्या कर रहे हैं, महिला पर्यटकों, आजकल चल रहा है ना कि बिल्कुल सोलो टूर करना है, सोलो टूर में महिला जो है वो अगर कर रही है टूर तो उनको एम्पावर करने के लिए कि वो सोलो टूर करें। उसके अलावा हमने पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए क्या किया है, महिला के लिए क्वीन ऑन द व्हील, ठीक है, ये याद रखिएगा, बाइकिंग टूर है। अब मतलब मन तो सबका ही करेगा कि बाइक में बढ़िया टूर में जाएं, वो भी सिर्फ महिलाएं महिलाएं, कोई टेंशन नहीं, लेकिन फिर वही है, अलाउ नहीं होता है। तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश पर्यटन को बढ़ाने के लिए कोशिश अपनी तरीके से कर रही है, सशक्त बना रही है कि आपको घर वाले अलाउ करें बिल्कुल अकेले जो सोलो टूर है उसके लिए महिला biking tour queen on the wheel. हाल ही में मध्य प्रदेश के किस उत्पाद को जीआई टैग प्राप्त हुआ है? ये हम 2024 की बात कर रहे हैं। अभी 2024 में एक नया जीआई टैग उत्पाद जो है वो ऐड कर दिया गया है मध्य प्रदेश में। आपको पता है ये करंट अफेयर में भी आ सकता है क्योंकि अभी ऐड किया गया है। उसके अलावा ये इकोनॉमी वाले सेक्शन में आ सकता है क्योंकि वहां पे आपका आईपी जो है, है ना, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, उससे रिलेटेड आपका क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो जीआई टैग हम वहां पे पढ़ते ही हैं, तो याद रखिएगा दो टॉपिक से रिलेटेड है ये क्वेश्चन, इसलिए और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब बात आती है कि कौन सा जीआई टैग किस उत्पाद को मिला है मध्य प्रदेश में। सतपुड़ा संतरा, रियावन लहसुन, बांस टोकरी या जंबो सीताफल। याद रखिएगा ये है आपका रियावन लहसुन। लहसुन कहाँ की है? ये रतलाम की है, रतलाम, ठीक है। ये जो हमारी रिया है वो लहसुन खाती है कब? रात को। तो हमारी रिया रोज रात को, रोज रतलाम हम बनाते हैं रात, रतलाम रात को लहसुन खाकर सोती है। उसे लगता है कि काफी हेल्दी होता है इसलिए लहसुन खा के रोज रात को सोती है। रियावन लहसुन याद रखिएगा किससे रिलेटेड है? आपके रतलाम जिले से रिलेटेड है, है ना। ये हो गया आपका गार्लिक। ये सतपुड़ा संतरा आपके पांढुर्णा वाले जैसा इलाका हो गया, यहाँ बांस टोकरी, उसके अलावा जंबो सीताफल सिवनी वाला इलाके में हो गया, है ना, कस्टर्ड एप्पल। तो ये चीजें याद रखिएगा। अभी रतलाम से और कौन सा है, एक आपको पता है रतलामी सेब जो है उसको जीआई टैग मिल चुका है। ये आपका दूसरा उत्पाद हो गया रतलाम से जिसको जीआई टैग मिला है। उसके अलावा आपको पता है मतलब जितने भी जीआई टैग हैं याद रखिएगा सारे के सारे, चंदेरी साड़ी, महेश्वरी साड़ी, जितनी भी आपकी अलग अलग जैसे फल हो गए, फल में ये मतलब फल में आपका जो है वो कौन सा है, जैसे आम है, है ना, सुंदरजा आम ऐड हो गया है, तो याद रखिएगा, है ना, आम अभी सुंदरजा आम ऐड है आपके फल में, संतरा सीताफल ये सारे नहीं है, ठीक है। लहसुन हो गया रतलाम से। फिर उज्जैन सिंहस्थ मेला 2028 का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? When and when will Ujjain Simhastha fair 2028 will organised. तो यहाँ पे टाइम जो है वो आ गया है, अभी 2028 में टाइम है, लेकिन अभी से प्रिपरेशन चालू कर दी है हमारे सीएम जी ने, ठीक है। तो याद रखिएगा ये टाइम डिसाइड कर लिया गया है 2028 में कब से कब तक होगा हमारा सिंहस्थ मेला, ये होगा आप याद रखिएगा 27 मार्च से 27 मई, ठीक है। तो 27 मार्च, मार्च से स्टार्ट होगा, मार्च एंड से स्टार्ट होगा, याद रखिएगा मार्च एंड से गर्मी चालू होगी, जैसे ही मार्च एंड से स्टार्ट होगा कब तक जाएगा, बिल्कुल भरी दोपहरी गर्मी जब रहती है मई में, तो 27 मई तक जाने वाला है, ठीक है। याद रखिएगा सत्ताईस, 27 से स्टार्ट होगा, 27 मार्च से 27 मई तक, ठीक है, सिंहस्थ मेला 2028।
और इसके लिए बहुत सारी चीजें अभी जैसे जैसे डिटेल में आती जाएंगी हम पढ़ते जाएंगे कि यहाँ से मतलब बहुत ज्यादा प्लान बनाए गए हैं कि कैसे आसपास के जो आपके और स्थल हैं, धार्मिक स्थल, आध्यात्मिक स्थल, उनको भी कनेक्ट कर दिया जाए, जिससे वहां से लोग वो सारे स्थल भी, पर्यटन स्थल घूम पाए। ठीक है, तो ये सारी चीजें हम आने वाले टाइम पे देखेंगे ही। फिर निम्नलिखित में से किस स्थल को यूनेस्को की अस्थायी सूची में शामिल नहीं किया गया है? Which of the following sites has not been included in the UNESCO tentative list? Madhya Pradesh में वैसे तो तीन आपकी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में साइट्स ऐड है, अभी जो है छह नई ऐड कर दी है किसमें? टेंटेटिव लिस्ट में, अस्थायी सूची में छह ऐड की गई है। उसमें से हमें बताना है इनमें से कौन सी नहीं है। याद रखिएगा यही आपकी अस्थायी सूची के जो होते हैं स्थल वो ऐड होते हैं फिर मेन सूची में जो आपकी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनती है। ठीक है, तो इसलिए ये भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। मध्य प्रदेश में एक ग्वालियर फोर्ट आपका हो गया, ये ऐड है टेंटेटिव लिस्ट में। धमनार रॉक कट गुफाएं, ये बुद्धिज्म से रिलेटेड है, ठीक है, तो ये भी ऐड है। खूनी भंडारा बुरहानपुर, ये भी ऐड है। जल प्रबंधन सिस्टम है ये। और पशुपतिनाथ मंदिर ये ऐड नहीं है, ठीक है, याद रखिएगा पशुपतिनाथ मंदिर मंदसौर ये नहीं है। कौन सा मंदिर है? तो यहाँ पे आपको भोजपुर वाला जो शिव मंदिर है, भोजपुर वाला शिव मंदिर ये ऐड कर लिया गया है, ठीक है, ये आपका शिव मंदिर राजा भोज ने जो बनवाया था ये ऐड किया गया है, ठीक है। उसके अलावा एक आपका गोंड जो स्थल हैं मंडला वाले वो ऐड कर लिए गए हैं। तो ये आप जरूर याद रखिएगा, हम डिटेलिंग में देख लेंगे पूरे के पूरे स्थल के बारे में, क्योंकि ग्वालियर फोर्ट में भी आपको डिटेलिंग देखनी पड़ेगी। ग्वालियर किले में जैसे आपका मान मंदिर आता है और आपका बंदी छोड़ गुरुद्वारा आता है, तो ये सारी चीजें जो हैं, सारी चीजें हमारे टेंटेटिव लिस्ट में शामिल है। तो किसके अंदर क्या-क्या चीजें आती हैं डिटेलिंग में हम पढ़ लेंगे अलग से यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में जितने भी ऐड हुए हैं उसको। अभी याद रखिएगा ग्वालियर फोर्ट ऐड हुआ है आपका, धमनार का रॉक कट गुफाएं ऐड हुई है, खूनी भंडारा ये ऐड हुआ है, उसके अलावा आपका भोजपुर वाला जो मंदिर है वो भी ऐड हुआ है, ठीक है। भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण द्वारा मध्य प्रदेश के किस घाट से स्टैचू ऑफ यूनिटी तक क्रूज चलाने की योजना बनाई गई है? चलाने की, ठीक है। From which ghat in Madhya Pradesh has the Inland Waterways Authority of India planned to run a cruise to Statue of Unity? तो हमारे मध्य प्रदेश में एक घाट से स्टार्ट करेंगे, स्टैचू ऑफ यूनिटी तक क्रूज में बैठा के आराम से ले जाएंगे। जरूरी नहीं है क्रूज के लिए आपको मतलब, अ, जाना पड़े गोवा वगैरह घूमने के लिए, आप मध्य प्रदेश में भी क्रूज में बैठ के घूम सकते हैं। तो याद रखिएगा कहाँ से कहाँ तक है, हम बात कर रहे हैं स्टैचू ऑफ यूनिटी की। तो रामघाट उज्जैन, फिर महेश्वर घाट खरगोन, मेघनाथ घाट धार और बरमान घाट नरसिंहपुर। तो यहाँ पे याद रखिएगा ये आंसर आपका मेघनाथ घाट धार, ठीक है। हम धार को कनेक्ट कर रहे हैं, धार से जाते हुए कहाँ तक जाएंगे, ये जाएंगे हम स्टैचू ऑफ यूनिटी जो आपका गुजरात वाले इलाके में है, ठीक है। स्टैचू ऑफ यूनिटी, यहाँ तक हम, यहाँ तक हम क्या चला रहे हैं, क्रूज सेवा चला रहे हैं। अच्छा, ये चीजें जो है आपको फिर लगेगा कि हम करंट पढ़ रहे हैं तो करंट कैसे यूज करेंगे मेंस में, ये सारी चीजें आप टूरिज्म में लिखेंगे। जैसे ही आपके पास टूरिज्म के लिए मेंस में लिखने के लिए आएगा तो ये आप यूज कर सकते हैं कि कैसे हमने जैसे अलग-अलग जगह पे क्रूज वगैरह सिस्टम चालू किया गया है, काफी ज्यादा लोकप्रिय है, तो हमने अपने छोटे से स्थान में ही, हमने अपने नर्मदा नदी में ही स्टार्ट कर दिया, ठीक है, छोटा सा ही था उसमें ही हमने क्रूज सेवा स्टार्ट कर दिया। धार मेघनाद, मेघनाद कहाँ मिलेंगे आपको, मेघनाद कहाँ मिलेंगे, ये मिलेंगे धार में, और कहाँ तक जाना है, स्टैचू ऑफ यूनिटी तक जाना है, ठीक है। फिर पेप्सिको इंडिया द्वारा मध्य प्रदेश के किस जिले में फ्लेवर मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी प्लांट स्थापित किया जाएगा? In which district of Madhya Pradesh PepsiCo India setup a flavour manufacturing facility plant. तो यहाँ पे किस जिले में पेप्सिको जो है अपना एक प्लांट डाल रहा है फ्लेवर मैन्युफैक्चरिंग का, ठीक है। तो याद रखिएगा ये कहाँ पे कर रहा है, ये कर रहा है आपके उज्जैन में। उज्जैन में हमारी अगर हम देखें इन्वेस्टर मीटिंग इस बार 2024 की कहाँ हुई थी, तो उज्जैन में हुई थी। तो हमारे सीएम जी ने पेप्सिको को मना लिया कि आप उज्जैन में क्या डालो, एक प्लांट डालो। अब वैसे भी पेप्सिको क्या है, बहुत बड़ी कंपनी है, वो प्लांट स्टैब्लिश करिए मतलब बहुत सारे लोगों को रोजगार मिलेगा और बहुत सारी चीजें, डेवलपमेंट होगा इस इलाके का। तो पेप्सिको इंडिया कहाँ स्टैब्लिश कर रही है अपना फ्लेवर जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है वो कर रही है उज्जैन में, ठीक है। किससे कर सकते हैं अगर हम चाहें तो, अगर आपको रिलेट करना है तो पेप्सी को आप कर सकते हैं। पेप्सी जो हमारे जैन गुरु हैं वो कैसे फ्लेवर वाली, फ्लेवर वाली पेप्सी पीते हैं, ठीक है, आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं। वैसे तो वो नहीं पीते हैं रियलिटी में, लेकिन आप रिलेट कर सकते हैं कि जो हमारे जैन हैं उज्जैन में जैन, जैन क्या करते हैं, वो फ्लेवर वाली पेप्सी पीते हैं, ठीक है, नॉर्मल पेप्सी नहीं पीते। तो ये हो गया आपका पेप्सिको में फ्लेवर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाया जा रहा है। किस राज्य द्वारा पहली बार अनाज खरीद और राशन दुकानों के संचालन में शामिल सभी सहकारी समितियों को आरटीआई के अंतर्गत शामिल किया गया है? Which state has for the first time included all the cooperative societies involved in grain pro-, uh, procurement and operation of ration shops under RTI? तो आपको भी पता है कि सहकारी समितियों में मतलब इतना ज्यादा करप्शन है क्योंकि ट्रांसपेरेंसी नहीं है, तो हमारे मध्य प्रदेश ने, ठीक है, हमारे मध्य प्रदेश ने क्या कर दिया है, उनको आरटीआई के अंतर्गत लागू कर दिया कि इसकी कितनी सैलरी रहेगी, कितना अनाज आया, बफर सिस्टम, सारी चीजों के लिए क्या रहेगा, अब ट्रांसपेरेंसी रहेगी, ठीक है। और पोर्टल जो है आपका राशन पोर्टल, उसमें भी अपडेट करते रहेंगे सारी चीजें। तो ये क्या है, ये आपके ट्रांसपेरेंसी का उदाहरण है, ट्रांसपेरेंसी। तो अगर आपको ट्रांसपेरेंसी में लिखना हो कि हमारा मध्य प्रदेश क्या कर रहा है, तो आप ये भी एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल दे सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, जो सोसाइटीज होती हैं आपकी सहकारी समितियां, राशन दुकान होते हैं, ये मतलब ऐसा है कि हर एक जैसे बीपीएल वगैरह में जो फैमिलीज हैं और जो बहुत गरीब फैमिलीज हैं, एसटी एससी सबको हम क्या दे रहे हैं, राशन दे रहे हैं। तो उनके लिए और कितने अच्छे तरीके से हम काम कर रहे हैं, हमारी नीतियां कितने अच्छे तरीके से काम कर रही हैं, आप वहां से यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यही है कि आप समझते चलिए, जब आप प्री पढ़ते हैं तो कैसे वही चीजें आप मेंस में रिलेट करते हैं, ठीक है। याद रखिएगा किसने की है, सभी सहकारी समितियों को आपको जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज है वो ऐड कर ली गई हैं आरटीआई में, ठीक है, राइट टू इंफॉर्मेशन। फिर जैविक उत्पाद हस्तशिल्प उत्पाद से संबंधित अनंत महोत्सव 2024 का आयोजन कहाँ किया गया था? Where was Anant Mahotsav 2024 related to organic products, handicraft products organise? याद कर रखिएगा कि आपके जब प्रीवियस ईयर के आप क्वेश्चन देखेंगे ऐसे महोत्सव वगैरह काफी पूछता है, कहाँ पे था, स्पेशली अगर हमारे मध्य प्रदेश में हो रहा है तो बहुत अच्छे से पूछेगा। तो हर एक महोत्सव, इसके अलावा हर एक जितने भी कार्यक्रम है मध्य प्रदेश के वो आपको अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि उससे क्वेश्चन आता ही आता है करंट अफेयर में, ठीक है। अनंत महोत्सव कहाँ कहाँ हुआ है, याद रखिएगा ये हुआ आपके भोपाल में, ठीक है। तो भोपाल की बात करें, भोपाल में क्या है, भोपाल में है हमारा अनंत महोत्सव। अनंत के लिए आप यूज कर सकते हैं, एक हमारा अनंत तालाब है, है ना, ऐसे एक छोर से देखो तो दूसरा छोर नहीं दिखता, बहुत दूर तक है, अनंत तक है। तो भोपाल में जो आपकी झील है, झील के बगल में हुआ था अनंत महोत्सव। आप ऐसे इमेजिन कर सकते हैं, वैसे भी श्यामला हिल्स में ही हुआ था। तो झील के हमारे बगल में क्या हुआ था, अनंत महोत्सव। अनंत दूरी तक क्या दिखती है, हमारी झील दिखती है, ठीक है। तो भोपाल में हुआ हमारा अनंत महोत्सव, जो कि जैविक उत्पाद, वहां पे जैविक उत्पादों को क्या हो रहा था, बेचने के लिए लाए गए लाए गए थे बहुत सारे उत्पाद। उसके अलावा हैंडीक्राफ्ट उत्पाद जो है वो भी बहुत सारे लाए गए थे, ठीक है। तो इन सारी चीजों को प्रमोट करने के लिए अनंत महोत्सव था। उसके अलावा जब आप इकोनॉमी वाले सेक्शन में, इकोनॉमी में मैंने आपको इकोनॉमी जब पढ़ाई है, मतलब यूनिट सिक्स के जब हमने एमसीक्यूज देखे तो उसमें हमने देखा है कि जैविक जो प्रोडक्ट है उसमें मध्य प्रदेश काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। फिर हो गया नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस संस्थान द्वारा पारदर्शी सिरामिक बनाया गया है जिसका उपयोग देश के पहले आईआर कार्ड बनाने में किया जाएगा? By which of the following institute has transparent ceramic been made which will be used in making the country's first IR card? ठीक है, तो याद रखिएगा ये हम इंफ्रारेड कार्ड की बात कर रहे हैं। यहाँ पे जो आपका ये ट्रांसपेरेंट सिरेमिक है इसके बहुत सारे यूज हैं। स्पेशली हम बात करें जैसे आपका डिफेंस हो गया, उसके अलावा मतलब ट्रांसपेरेंट है तो हम ग्लास भी बना सकते हैं, हेलमेट वगैरह भी बना सकते हैं, तो बहुत मजबूत भी है, साथ ही साथ में हम क्या कर रहे हैं उसका बहुत अच्छे तरीके से यूज किया जा सकता है। तो याद रखिएगा ये मतलब वैसे सिरेमिक, ट्रांसपेरेंट सिरेमिक जो है वर्ल्ड में बहुत सारी कंट्रीज बना चुकी है, लेकिन इनका एक्सपोर्ट जो है वो बहुत कम होता है क्योंकि हम डिफेंस वगैरह में भी यूज कर सकते हैं। तो हमने भारत में खुद बना लिया है ट्रांसपेरेंट सिरामिक, जिसका उपयोग किया जाएगा पहले आईआर कार्ड बनाने के लिए। तो किसने बनाया है? याद रखिएगा, ये बनाया है R R CAT. R R CAT आपको राजा रमन्ना कहाँ मिलेगा ये इंस्टीट्यूट? ये मिलेगा इंदौर में। और इसमें करंट अफेयर में एक चीज हम क्या पढ़ते हैं कि आर आर कैट में एक अंडरग्राउंड जो है लेबोरेटरी बनाई गई है, ठीक है, लेजर से रिलेटेड ये सारे काम करता है। और इसके अलावा साइंस वाला जो आपका यूनिट है, यूनिट सेवन की बात कर रहे हैं हम, यूनिट सेवन में जो साइंस वाला पेपर है उसमें आपको क्या बताना है, उसमें जितने भी इंडिया के फेमस क्या हैं, इंडिया के फेमस संस्थान है, इंस्टीट्यूशन है, है ना, जो रिसर्च की फील्ड में है, तो वहां पे भी आप आर आर कैट पढ़ते हैं तो आपका वो मतलब यूनिट जो सेवन है उससे रिलेटेड भी हो जाएगा, ये यूनिट एट से रिलेटेड है ही, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। आर आर कैट संस्थान के बारे में पूछ सकता है और करंट में पूछ ही सकता है कि किसने ट्रांसपेरेंट सिरामिक बनाया है, तो किसने बनाया है? हमारे राजा रमन्ना इंस्टीट्यूट ने, जो कहाँ स्थापित है? इंदौर में, ठीक है। फिर नेक्स्ट हो गया आपका आईपीएल की तर्ज पर मध्य प्रदेश में आयोजित टी ट्वेंटी क्रिकेट टूर्नामेंट का क्या नाम है? What is the name of the T twenty cricket tournament organised in Madhya Pradesh on the line of IPL? IPL के जैसे अब मध्य प्रदेश में भी एक एमपीएल होगा, ठीक है, मध्य प्रदेश का, मध्य प्रदेश एक लीग होगी एमपीएल। तो यहाँ बताना है नाम क्या है उसका, Madhya Pradesh league Scindia cup, Madhya Pradesh league Holkar cup, Madhya Pradesh cricket league या फिर मध्य प्रदेश आईपीएल लीग। तो याद रखिएगा ये है आपका मध्य प्रदेश लीग सिंधिया कप, ठीक है, सिंधिया जी करवा रहे हैं, तो ये याद रखिएगा ये है आपका MPL Madhya Pradesh league Scindia cup. याद रखिएगा ये हमारे सिंधिया जी जो हैं वो इन्वॉल्व है, तो इसीलिए सिंधिया नाम याद रखना है, सिंधिया कप। यहाँ पे आपकी जो ग्वालियर वाली अकादमी है, ग्वालियर की क्रिकेट अकादमी है, उसके अलावा जो मध्य प्रदेश की क्रिकेट अकादमी है, वो सारे मिलके करवा रहे हैं, ठीक है। क्रिकेट अकादमी जैसे कि हमारा आईपीएल होता है वैसे ही, और ऐसे बहुत सारे जो बच्चे बहुत इंटरेस्टेड हैं मैच में, क्रिकेट में, वो अब सोचेंगे कि गलत फील्ड में आ गए, ये थोड़ा पहले चालू हुआ होता तो हम शायद एमपीएल खेल रहे होते। इसमें क्या है आपका लोकल लेवल पे, फिर राज्य स्तरीय और एक इंटरनेशनल जो खिलाड़ी होगा उन सबको इकट्ठा करके टीम बनाई जाएगी। लगभग यहाँ पे पांच टीमें हैं अलग-अलग जिनके बीच में ये मैचेस होंगे, ठीक है, ये याद रखिएगा। नाम क्या है, सिंधिया लगा हुआ है इसमें, Madhya Pradesh league Scindia cup IPL की तर्ज में मध्य प्रदेश में हो रहा है, ग्वालियर और मध्य प्रदेश अकादमी जो है साथ में काम कर रही है इसके लिए, ठीक है। और ये हमारे सिंधिया जी तो कर ही रहे हैं काम। फिर भारत की पहली, भारत में पहली बार किस राष्ट्रीय उद्यान में यूरेशियन ऊद बिलाव को रेडियो टैग किया गया? In which national park in India the Eurasian otter was radio tagged for the first time. यहाँ पे याद रखिएगा, यहाँ पे आपका शायद 2018 का ये क्वेश्चन है, एक पूछा गया था पेंगोलिन के लिए, है ना, कि पेंगोलिन को रेडियो टैग कहाँ किया गया, किस राज्य में रेडियो टैग किया गया। तो फिर वहां पे ये समझ में आता है कि यार पेंगोलिन तो मध्य प्रदेश में कहीं पाया नहीं जाएगा, तो मध्य प्रदेश हम पहले ही एलिमिनेट कर देते हैं कि ये क्वेश्चन तो मतलब मध्य प्रदेश से रिलेटेड नहीं होगा, लेकिन वो मध्य प्रदेश से ही रिलेटेड था, मध्य प्रदेश के करंट अफेयर से। सेम ऐसे ही ये जब आप नाम पढ़ेंगे यूरेशियन ऊदबिलाव, ठीक है, तो ऐसा लगेगा कि मध्य प्रदेश में तो ऐसा कोई जानवर होगा ही नहीं, लेकिन मध्य प्रदेश में इसे रेडियो टैग किया गया है, मतलब इसको ट्रैक करने के लिए कहाँ पे, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान में। याद रखिएगा सतपुड़ा के जंगल में, सतपुड़ा के जंगल में ये आया हुआ था, फिर हमने इसको रेडियो टैग किया जिससे इसकी लोकेशन मतलब ट्रैक की जा सके, ठीक है। तो सतपुड़ा के जंगल में हमने क्या किया है, यूरेशियन ऊद बिलाव, मतलब एक ऊद है, ऊद बिलाव, बिलाव आप बिल्ली को भी कहते होंगे बिलाव, तो एक ऊद बिलाव है, ठीक है। तो याद रखिएगा यूरेशियन ऊदबिलाव ये क्वेश्चन आ चुका है, मतलब 2018 में ऐसा क्वेश्चन पूछा जा चुका है, सेम यही क्वेश्चन था पेंगोलिन के लिए था कि कहाँ रेडियो टैग किया गया। तो याद रखिएगा ये ऊदबिलाव आपके सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान में रेडियो टैग किया गया है इसको, ठीक है। या राज्य पूछे तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश में हमने किया है रेडियो टैग यूरेशियन ऊदबिलाव को, ठीक है, एक बिल्ली को, बिल्ली जैसा बड़ा सा ऊद बिलाव, ऐसे आप इमेजिन कर सकते हैं। नौवें राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य पुनर्वास संस्था के परिसर का लोकार्पण मध्य प्रदेश में किस जिले में किया गया? In which district of Madhya Pradesh was the campus of ninth national mental health rehabilitation institute inaugurated? याद रखिएगा ये हम बहुत पहले टाइम से मतलब करंट अफेयर में पढ़ते आ रहे हैं। अब क्या हो गया, इनाग्रेट हो गया है कैंपस। याद रखिएगा कौन सा कैंपस है, national mental health rehabilitation institute, national mental health rehabilitation institute, N M H R I. आपको भी पता है शॉर्ट फॉर्म में कभी कभी पूछ लेते हैं, जैसे आपका वन प्रबंध संस्थान जो है उसके बारे में पूछा हुआ है बार बार, है ना। तो याद रखिएगा शॉर्ट फॉर्म भी अगर देता है, आर आर कैट जैसे शॉर्ट फॉर्म हो गया, तो आपको पता होना चाहिए कि हम ये किसकी बात कर रहे हैं। नेशनल, और ये हो गया आपका mental health, R for rehabilitation, I for institute, ठीक है। इनॉग्रेट हो गया, कहाँ पे हो गया, याद रखिएगा सीहोर में। सीहोर में याद कैसे हम कहते हैं, शहर, सीहोर का बनाते हैं हम शहर। शहर में मेंटल हेल्थ की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा बढ़ती जा रही है, ठीक है, क्योंकि जॉब नहीं है, प्रेशर बहुत ज्यादा है, आपका जो इन्फ्लेशन है वो बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, तो क्या हो रहा है, शहर में मेंटल हेल्थ की प्रॉब्लम आ रही है। तो इसलिए हमने शहर में मतलब सीहोर में मेंटल हेल्थ रिहेबिलिटेशन इंस्टीट्यूट बनाया है, ठीक है, ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। फिर विकसित मध्य प्रदेश विकसित भारत के अंतर्गत स्पार्क एमपी 2024 कार्यक्रम का आयोजन कहां किया गया था? Where was the spark MP 2024 programme organised under Vikas Madhya Pradesh Vikas Bharat? विकसित, विकसित है, विकास लिख गया है विकसित, ठीक है, विकस यहाँ पे विकसित मध्य प्रदेश और ये विकसित भारत, विकसित मध्य प्रदेश विकसित भारत, उसके अंतर्गत क्या हो रहा है? एक हो रहा है आपका स्पार्क मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश को बिल्कुल क्या करना है? स्पार्क, स्पार्क की तरह चमका देना है। तो स्पार्क मध्य प्रदेश जो है किसके, मतलब ये जो आयोजन था कार्यक्रम का कहाँ पे किया गया था? तो याद रखिएगा ये आपके भोपाल में किया गया था, ठीक है। तो हमारे भोपाल में, प्यारे भोपाल में क्या किया गया था? अगर कोई भोपाल का फ्रेंड है तो आप उससे रिलेट करें, नहीं तो सीधे सीधे कर लें किससे, भोपाल में। वैसे मैं पहले, क्योंकि यहाँ पे भोपाल को हम सीएम शिवराज सिंह से करते थे, अब वो रहे नहीं सीएम, तो हम शिवराज सिंह से भी रिलेट कर सकते थे। शिवराज सिंह क्योंकि लंबे टाइम तक थे, तो भोपाल में शिवराज सिंह ने क्या किया, स्पार्क एमपी जो है उसको स्टार्ट करवाया। या आप शिवराज सिंह को नहीं करें क्योंकि कंफ्यूजन ना हो जाए, तो आप सीधे सीधे करते हैं स्पार्क। स्पार्क हम कहाँ लाना चाहते हैं? भोपाल में, ठीक है। तो स्पार्क एमपी विकसित मध्य प्रदेश विकसित भारत कार्यक्रम का आयोजन हुआ था भोपाल में, ठीक है। फिर मध्य प्रदेश का नया लोकायुक्त किसे चुना गया है, किसे बनाया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, जितने भी स्टार लगाए कम है, याद रखिएगा इसको। Who has been made the new Lokayukta of Madhya Pradesh? यहाँ पे एन के गुप्ता, सत्येंद्र कुमार सिंह, सुशील कुमार, योगेश चौधरी। याद रखिएगा ये है हमारे सत्येंद्र कुमार सिंह, ठीक है। सत्येंद्र भैया हैं हमारे, सत्येंद्र। वैसे सत्तू आपको जो मूवी है आईएएस वाली शायद याद ही होगी बहुत सारे लोगों को, तो ये हमारे सत्येंद्र कुमार जी जो हैं वो है एस के सिंह, ठीक है। एस के शॉर्ट फॉर्म भी है तो याद रखिएगा, सत्येंद्र कुमार हो गया आपके एस के सिंह। तो आप चाहें तो सिंह से भी कर सकते हैं कि हमारे सिंह जी हैं, एस के सिंह जी हैं जो लोकायुक्त बनाए गए हैं, ठीक है, लोकायुक्त बनाए गए हैं मध्य प्रदेश के, मध्य प्रदेश के लोकायुक्त एस के सिंह, सत्येंद्र कुमार सिंह, सत्येंद्र जी बनाए गए हैं। और सत्येंद्र का आप सत्य बोलना भी कर सकते हैं, बहुत ज्यादा सत्य बोलते हैं इसलिए वो लोकायुक्त बनाए गए हैं। मध्य प्रदेश नौसेना के 26वें प्रमुख के रूप में किसे चुना गया है? Who has been selected as the 26th chief of the Indian Navy? अच्छा, ये जो है क्वेश्चन ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि आप शायद 2023 में ही ये क्वेश्चन आया था कि आ, मतलब इंडियन आर्मी के या इंडियन नेवी के चीफ कौन थे, है ना, ये क्वेश्चन आया हुआ था। या इंडियन, मुझे एग्जैक्टली नहीं याद आ रहा, लेकिन किसी एक चीफ का ही पूछा हुआ था, इंडियन आर्मी या इंडियन एयरफोर्स या इंडियन नेवी, किसी ना किसी का था। तो याद रखना है जब ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है तो अब ये ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि जो बनाए गए हैं वो हमारे मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं। कौन है ये? हमारे हैं दिनेश कुमार त्रिपाठी जी, दिनेश कुमार त्रिपाठी जी। तो याद रखिएगा त्रिपाठी जी से भी आप कर सकते हैं कि हमारे त्रिपाठी जी बनाए गए हैं। रीवा के जो साइंस स्कूल है वहां से पास आउट है ये, याद रखिएगा, सतना से बिलोंग करते हैं। डी के त्रिपाठी, दिनेश कुमार त्रिपाठी जी। तो हमारे जो त्रिपाठी जी हैं वो कौन है, इस टाइम पे बनाए गए हैं ये नौसेना के प्रमुख, ठीक है, नौसेना के प्रमुख, नेवी प्रमुख बनाए गए हैं ये, chief of the Indian navy.
ठीक है, तो इंडियन नेवी के प्रमुख हो गए हमारे, याद रखिएगा त्रिपाठी जी, है ना, त्रिपाठी जी को याद रखना है, त्रिपाठी जी हो गए हमारे इंडियन नेवी के। लोकायुक्त हो गए सिंह जी, ठीक है, तो सत्येंद्र कुमार सिंह लोकायुक्त, आपके दिनेश कुमार त्रिपाठी, ये कौन हो गए आपके चीफ, नेवी चीफ। फिर देश के पहले क्राफ्ट हैंडलूम टूरिज्म विलेज का लोकार्पण मध्य प्रदेश के किस जिले में किया गया? In which district of Madhya Pradesh was country's first, देश की पहली है craft handloom tourism village inaugurated. तो याद रखिएगा हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, क्राफ्ट हैंडलूम टूरिज्म विलेज यहाँ पे हमने बनाया है। कहाँ बनाया है ये याद रखिएगा, देश का पहला है, ये बनाया हमने अशोकनगर में। नाम क्या है गांव का? प्राणपुर विलेज है ना ये आपका, हैंडलूम टूरिज्म विलेज। तो ये टूरिज्म विलेज जो है कौन सा है? प्राणपुर। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, चंदेरी हैंडलूम की बात कर रहे हैं, क्राफ्ट हैंडलूम। तो अशोकनगर है मतलब किससे रिलेटेड होगा? हमारे चंदेरी साड़ी से रिलेटेड होगा। तो ये भी एक बहुत अच्छा तरीका है जो हमारे मतलब मेन मेन जगह हैं जहाँ पे जैसे चंदेरी हो गया, फिर बात करें महेश्वर हो गया, तो यहाँ पे ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जिसमें टूरिज्म हम सपो क्या कर सकते हैं, प्रमोट कर सकते हैं। जैसे यहीं पे हमने एक बना दिया क्राफ्ट हैंडलूम टूरिज्म विलेज की अलग अलग जगह से लोग आके उसको देखें, घूमें, है ना, हैंडलूम से रिलेटेड चीजें वहां पे देखें। तो याद रखिएगा कहाँ से रिलेटेड है ये, अशोकनगर। वैसे पहले तो आपको चंदेरी साड़ी इमेजिन करनी है कि यहाँ पे जो हमने टूरिज्म बनाया है हैंडलूम के लिए वो चंदेरी से रिलेटेड है। फिर चंदेरी से आपको चंदेरी पता चल गया, मतलब ये तो पता चल गया कि हम अशोकनगर की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब बात आता है गांव का। गांव का जरूरी नहीं है नाम पूछे, फिर भी याद रखिएगा कि यहाँ पे है प्राण, प्राण वर्ड यहाँ पे यूज करना है, प्राणपुर का प्राण। चंदेरी में ही पूरे जो अशोकनगर है उसके प्राण बसते हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा चंदेरी फेमस है वहां पे, ठीक है। तो चंदेरी साड़ी में प्राण बसते हैं किसके? अशोक के, अशोकनगर के लोगों के, ठीक है। फिर आपातकालीन एयर एम्बुलेंस सेवा का शुभारंभ मध्य प्रदेश के किस जिले में किया गया? In which district of Madhya Pradesh was emergency air ambulance service launch. अब देखिए यहाँ पे एयर एम्बुलेंस सर्विस हमने लॉन्च की है और हमारे सीएम जी कहाँ के हैं? उज्जैन के। तो सीधी बात है कहाँ होगा? उज्जैन में, क्योंकि सबसे पहले अगर कोई सर्विसेज अच्छी करनी होगी तो पहले अपने इलाके की की जाएगी, ठीक है। आप ऐसे इमेजिन करेंगे मतलब कि वो अपने इलाके में सबसे पहले ये सारे काम करेंगे। तो सबसे पहले उज्जैन में क्या आया? Emergency air ambulance service launch की गई, ठीक है। अगर बहुत ज्यादा तबीयत खराब है, एयर एम्बुलेंस है आप, आपके पास उज्जैन में, ठीक है, याद रखिएगा। तो हम क्या करेंगे, जो हमारे जैन हैं, जैन गुरु है, अगर कुछ भी उनकी तबीयत खराब होती है तो इमरजेंसी के लिए उनके पास क्या है, एयर एम्बुलेंस सर्विस अब आ गई है, ठीक है, एयर एम्बुलेंस सर्विस उज्जैन।
इसके अलावा लास्ट लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था, एक राहगिरी उत्सव भी पढ़ा था, है ना। राहगिरी जो आपका उत्सव था किससे रिलेटेड था, वो भी उज्जैन से ही रिलेटेड था, जहां पे हम स्पोर्ट्स वगैरह जो है उसको प्रमोट कर रहे थे, तो ये भी याद रखिएगा। इसके अलावा इन्वेस्टर समिट जो हुआ है 2024 का, वो भी उज्जैन में हुआ है, ये भी याद रखिएगा। आचार्य श्री विद्यासागर महाराज की स्मृति में आयुर्वेदिक चिकित्सा महाविद्यालय किस जिले में स्थापित किया जाएगा? In which district will an Ayurvedic medical college be established in the memory of Acharya Shri Vidyasagar Maharaj? तो देवास, दमोह, सागर, पन्ना, याद रखिएगा ये आपके किससे रिलेटेड है, ये रिलेटेड है आपके सागर जिले से, ठीक है। तो हमारे विद्यासागर जी जो है विद्या, विद्या देते हैं किससे रिलेटेड, आयुर्वेद से रिलेटेड। आयुर्वेद से रिलेटेड इनके पास सागर जैसी विद्या है, मतलब सागर जैसी भरपूर विद्या है आयुर्वेद की, किसके पास, विद्यासागर जी के पास। वैसे विद्यासागर में सागर लगा हुआ है, तो इनके पास विद्या है सागर के बराबर, अथाह मतलब, तो सागर के बराबर विद्यासागर किस चीज की विद्या है, याद रखिएगा आयुर्वेद की। तो हम आयुर्वेद चिकित्सा महाविद्यालय बना रहे हैं, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन भी आपके आते हैं, तो इसलिए याद रखिएगा कहाँ पे कौन सी चीज बनाई जा रही है, ठीक है। फिर दक्षिण एशिया का सबसे ऊंचा मौसम टावर कहाँ स्थापित किया गया है? Where has the tallest weather tower of South Asia be installed? मतलब ये देश का भी सबसे ऊंचा है, अब आपके साउथ एशिया का है, दक्षिण एशिया का है, तो देश का तो होगा ही होगा। कहाँ पे स्थापित किया गया है, याद रखिएगा ये है आपके भोपाल में, ठीक है। भोपाल में है, लगभग आपके 72 मीटर का है ये आपका टावर। तो वेदर टावर स्टैब्लिश किया गया है भोपाल में, 72 मीटर का, दक्षिण एशिया का, देश का, दक्षिण एशिया का सबसे ऊंचा टावर है, है ना, याद रखिएगा सबसे ऊंचा मौसम टावर है, ठीक है। अगर आपको मेरे क्वेश्चन अच्छे लगते हैं, मेरा समझाने का तरीका अच्छा लगता है, तो लाइक और शेयर जरूर कर दिया करिए, है ना, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जाए ये आपका वीडियो, मुझे भी अच्छा लगे, ठीक है। और लाइक तो बिल्कुल ही कर दिया करिए बिना बोले, ठीक है। चलिए, बंसी कौल का जन्म जम्मू कश्मीर में हुआ था। Bansi Kaul was born in Jammu and Kashmir. इन्होंने इंदौर में रंग विदूषक के नाम से अपनी एक संस्था बनाई। He formed his own organisation in Indore by the name Rang Vidushak. तो रंग विदूषक के नाम से इन्होंने क्या बनाई थी, एक संस्था बनाई जो कि इंदौर में। आपको बताना है यहाँ पे सत्य कथन। तो पहला तो बिल्कुल बिल्कुल सही है आपका, बंसी कौल जी कहाँ से रिलेटेड थे, जम्मू कश्मीर से रिलेटेड थे। दूसरा जो है ये रंग विदूषक जो है आपको इंदौर में नहीं, कहाँ मिलेगी, भोपाल में। और ये किस चीज से रिलेटेड थी, तो याद रखिएगा ये थिएटर से रिलेटेड है, थिएटर, ठीक है, थिएटर से रिलेटेड है आपकी ये रंग विदूषक। मतलब आपके जो बंसी कौल जी हैं, आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखेंगे तो आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में आपको ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे कि पूछा हुआ है इनमें से कौन आपके थिएटर से संबंधित हैं या फिर इनमें से कौन चित्रकार नहीं है। ऐसे क्वेश्चन पूछा, उनमें से आपको एक बताना है कौन चित्रकार नहीं है। सेम ऐसे ही किसके लिए पूछ सकता है, आपके थिएटर के लिए पूछ सकता है। तो याद रखिएगा आपको क्या करना है, याद रखना है। बंसी कौल जी काफी इंपॉर्टेंट है।
कहाँ उनका जन्म हुआ था? जम्मू कश्मीर में। अपने मध्य प्रदेश में क्या कर रहे थे? तो इन्होंने मध्य प्रदेश में क्या किया था? भोपाल में इन्होंने एक थिएटर जो है, रंग विदूषक नाम से एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया था, थिएटर से संबंधित था, ठीक है। सत्य कथन बताना है तो ये हो गया आपका केवल एक, ठीक है, ये याद रखिएगा बंसी कौल जी के बारे में। बंसी कौल जी इंपॉर्टेंट है और आपको चार ऑप्शन देके पूछ सकता है कि इनमें से कौन थिएटर से संबंधित नहीं है, तो आप मतलब इसमें से बता दीजिएगा। बंसी कौल जी हमारे रिलेटेड हो गए किससे? थिएटर से, है ना, नाटक जो है वो सारी चीजें। फिर आता है आपका बाबा साहेब पुरंदरे का संबंध साहित्य से है। Baba Saheb Purandare is related to literature. इनका प्रख्यात नाटक जनता राजा है, फेमस प्ले जनता राजा। अच्छा, ये जो दोनों क्वेश्चन है ये इसलिए है क्योंकि इनका हाल ही में निधन हुआ है, हाल ही मतलब कुछ टाइम पहले निधन हुआ है, तो करंट में इनका नाम आपको सुनने को मिलेगा, इसलिए इनसे रिलेटेड क्वेश्चन है। पहली बात तो बाबा साहब पुरंदरे जो साहित्य से रिलेटेड है, लिटरेचर से, बिल्कुल सही है। ये इतिहासकार है, इतिहास भी लिखते हैं, उसके अलावा लेखक भी हैं, काफी पुस्तकें भी लिखी हैं। इतिहास में क्या लिखते हैं, जैसे इन्होंने हम क्या लिखा है, नाटक लिखा है जनता राजा। ये जनता राजा जो है किससे रिलेटेड है? ये शिवाजी से रिलेटेड है, शिवाजी। तो जो शिवाजी थे तो इतिहासकार हैं, तो ये साक्ष्य किससे रिलेटेड इकट्ठा कर रहे थे या जो अपना रिसर्च है किससे रिलेटेड कर रहे थे, तो याद रखिएगा शिवाजी से रिलेटेड कर रहे थे आपके बाबा साहब, बाबा साहब पुरंदरे। तो ये क्या हो गए आपके लेखक हो गए, साहित्यकार हो गए, इतिहासकार हो गए। उसके अलावा इनका जो फेमस नाटक है वो है जनता राजा, किससे रिलेटेड है? शिवाजी से रिलेटेड है। सत्य कथन बताना है तो आपको एक और दो दोनों सही है। ये क्वेश्चन मैंने एक्स्ट्रा फैक्ट के लिए आपको दो ऑप्शन में रखा है, पूछेगा सीधे सीधे, जैसे आपका बाबा साहब के बारे में पूछेगा किस मतलब जैसे किस क्षेत्र से रिलेटेड है, पत्रकारिता है, राजनीति है, साहित्य है, तो ये आपको पता होना चाहिए। जैसे जनता राजा का आप थोड़ा बहुत याद रखिएगा कि इनका फेमस नाटक है, क्योंकि इनको पद्म विभूषण मिल चुका है, पद्म विभूषण, तो काफी फेमस हो जाती है पर्सनालिटी, ठीक है। तो ये आपके चर्चित चर्चित व्यक्तित्व जो होते हैं वहां से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए याद रखिएगा बाबा साहब को, ठीक है। ये क्या थे आपके साहित्यकार। फिर मोतीलाल वोरा का संबंध संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? Which statement is not true regarding Motilal Vora. इनका जन्म राजस्थान में हुआ, he was born in Rajasthan. Madhya Pradesh के दो बार मुख्यमंत्री बने, he became the chief minister of Madhya Pradesh twice. फिर भारत सरकार के केंद्रीय मंत्रिमंडल में स्वास्थ्य मंत्री रहे, he was the health minister in the union cabinet of government of India. यह ये 19 यहाँ पे ये 1988 में पहली बार मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बनाए गए थे। He was made the chief minister of Madhya Pradesh for the first time in 1988। अब ये क्वेश्चन भी आपका, क्योंकि ये चर्चित व्यक्तित्व में कुछ टाइम पहले इनकी क्या हुई है, मृत्यु हुई है, तो ये भी निधन वाले पोर्शन में आपको पढ़ने के लिए मिलेंगे। अब यहाँ पे मोतीलाल वोरा जी के बारे में ये बिल्कुल सही है, ये ना, आपके नागौर जिला जो है, जो आप पढ़ते हैं कि राजस्थान में नागौर जिला, वहाँ के ये निवासी थे, वहाँ इनका जन्म हुआ था मोतीलाल जी का, ठीक है। फिर दो बार मुख्यमंत्री बने, ये भी बिल्कुल सही है। और उसके बाद केंद्रीय मंत्रिमंडल में स्वास्थ्य मंत्री बने, हेल्थ मिनिस्टर बने, ये भी बिल्कुल सही है। तो सीधी बात है, चौथा ऑप्शन ही गलत होगा। अब इसमें गलत क्या है? पहली बार 1988 में ये नहीं बने थे, ये कब बने थे? 1985 में, ठीक है। 88 में फिर उन्होंने रिजाइन दे दिया था। तो याद रखिएगा 1985, याद कैसे करेंगे? 1984 में हमारे यहाँ क्या हुआ था, भोपाल गैस त्रासदी हुई थी। उस टाइम पे आपको याद ही रहता है कि कौन थे, अर्जुन सिंह थे उस टाइम पे सीएम, है ना। तो जैसे ही अर्जुन सिंह हटते हैं तो याद रखिएगा उसके बाद कौन बनते हैं आपके, मोतीलाल वोरा जी बनते हैं, ठीक है, मोतीलाल, मोतीलाल वोरा जी बनते हैं। तो कैसे आपको रिलेट करना है, क्योंकि 1984 में, 84 में हम क्या रिलेट करते हैं, इंदिरा गांधी, क्योंकि उनकी डेथ हुई थी। तो 1984 में भोपाल गैस त्रासदी होता है, तब अर्जुन सिंह रहते हैं। तो उसके बाद जब हम उनको हटाते हैं तो हम किसको बनाते हैं, मोतीलाल वोरा को बनाते हैं 1985 में। अगले साल, अगले साल हम क्या बनाते हैं, मोतीलाल को बनाते हैं सीएम। तो याद रखिएगा मोतीलाल जी जो हैं पहली बार कब बने थे, 1985 में बने थे, ठीक है। ये आपको याद रखना है क्योंकि मोतीलाल जी हमारे यहाँ दो बार सीएम बन चुके हैं। तो आपका ये जो संविधान वाला पोर्शन है, है ना, वहां से भी पूछा जा सकता है। तो ये आपका करंट में भी पूछा जा सकता है। मध्य प्रदेश में जो आपका संविधान वाला पोर्शन है, मतलब जो आपकी विधानसभा है, मुख्यमंत्री है, वहां से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो इसलिए याद रखिएगा। फिर जल विजन 2024 विषय पर प्रथम अखिल भारतीय राज्य मंत्री वार्षिक सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया था? Where was the first all India minister of state annual conference on water vision 2047 organised? आपको बताना है यहाँ पे कि जल विजन 2047 था, उसके लिए हमने क्या बनाया, एक अखिल भारतीय राज्य मंत्री यहाँ पे मीटिंग हुई थी, वार्षिक सम्मेलन हुआ था, कहाँ पे हुआ था? पहली बात तो ये प्रथम अखिल भारतीय सम्मेलन था आपका, है ना, वाटर के लिए, वाटर को बचाने के लिए। तो वाटर विजन हमने बनाया है 2047 तक, तो इसके लिए हमने एक सम्मेलन कराया। कहाँ कराया तो याद रखिएगा ये करवाया भोपाल में। अब जैसे बहुत सारे आप जब पढ़ेंगे कि ये सम्मेलन यहाँ हुआ, ये सम्मेलन यहाँ हुआ, तो थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है। रिलेट कैसे करेंगे, भोपाल में हमारी क्या है, बहुत सारी हैं लेक्स, मतलब हम झीलों की बात कर रहे हैं, झीलें बहुत सारी यहाँ पे क्या है आपको झीलें मिलेंगी। अब ये झीलें जो है, यहाँ का पानी क्या है, सूख रहा है, पानी लगातार सूख रहा है क्योंकि बहुत अच्छे से क्या होता है, अब्जॉर्ब नहीं होता है, जो बारिश का पानी होता है यूज नहीं होता। तो यहाँ पे क्या है, पानी जो है बहुत सारे झीलों का सूख रहा है। हमारे यहाँ की भोपाल की जो झीलें हैं वो सूख रही हैं। तो हमने एक क्या बनाया है, पानी के लिए विजन बनाया है। तो बाहर आपका वाटर विजन 2047, सैंतालीस तक के लिए हमने एक वाटर विजन बनाया, इसलिए क्योंकि भोपाल में अच्छा खासा पानी है, यहाँ पे हमने जो अखिल भारतीय राज्य मंत्री वार्षिक सम्मेलन जल विजन के लिए बुलाया, वो भोपाल में बुलाया। ठीक है कि आप देखो अभी लेक्स इतनी भरी रहती है, अभी हम जल विजन बनाएंगे दो हज़ार सैंतालीस तक ये इतनी ही रहनी चाहिए, है ना, थोड़ा ज्यादा हो जाए तो हो जाए, कम नहीं होना चाहिए इसका पानी, ऐसा हमें विजन बनाना है, लक्ष्य बनाना है। तो इसलिए रिलेट करना है आपको भोपाल से, भोपाल की झीलों से, कि झीलों का पानी हमें बचाना है जल विजन के अंतर्गत। ठीक है, तो हमारा जल विजन दो हज़ार सैंतालीस का जो सम्मेलन था वो कहाँ हुआ था? भोपाल में। फिर आपका एकल उपयोग वाली प्लास्टिक वस्तुओं के पुनर्चक्रण हेतु विस्तारित उत्पाद जिम्मेदारी प्राप्त करने वाला देश का पहला शहरी निकाय कौन बना? Which has become the first urban body in the country to get extended producer responsibility, extended producer responsibility for recycling single use plastic. ठीक है, यहाँ पे सिंगल यूज प्लास्टिक आइटम जो उनकी हैं उनके लिए रिसाइकलिंग की बात कर रहे हैं, और यहाँ पे हम एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये वाला जो आप शब्द है कहाँ पढ़ते हैं? जब आप सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट पढ़ते हैं या कोई भी वेस्ट मैनेजमेंट पढ़ते हैं, मैनेजमेंट, तो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट आपको मेंस वाले पोर्शन में था ये पहले, अभी भी ऐड कर दिया गया है। तो याद रखिएगा ये जब सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट पढ़ेंगे आप तो वहां पे क्या पढ़ेंगे कि जो आपका वेस्ट जनरेट करेगा, जो आपका जो वेस्ट है जो जनरेट करेगा उसी की जिम्मेदारी होगी कि वो क्या करेगा, उसको हैंडल करेगा। तो इसको क्या बोलते हैं? EPR, extended producer responsibility. जो प्रोड्यूसर है, जो प्रोड्यूस कर रहा है, उसकी हमने एक्सटेंड कर दी है रिस्पॉन्सिबिलिटी कि तुम प्रोड्यूस कर रहे हो तो तुम ही क्या करोगे, उसको खत्म करोगे। जैसे सिंगल यूज प्लास्टिक में आपकी बहुत सारी चीजें आती है ना, बॉटल वगैरह भी आती है जो एक बार ही यूज होती है। तो यहाँ पे याद रखिएगा ये ईपीआर जो है आप सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट पे पढ़ते हैं, यहाँ पे जितने भी सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट जब नियम बनाए गए थे वहां पे ईपीआर जो है एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी वो ऐड किया गया था। तो यहाँ पे आपका इसको क्या बोलते हैं, विस्तारित उत्पादक जिम्मेदारी जो है वो उसके अंतर्गत कौन सा अर्बन बॉडी है, पहला है देश का जिसने क्या प्राप्त कर लिया है, ईपीआर प्राप्त कर लिया है, ये है आपका इंदौर नगर निगम। सीधी बात है, इंदौर आपका जो नगर निगम है तो वहां पे साफ सफाई रखनी है, साफ सफाई रखनी है तो आप ऐसे प्लास्टिक जो है कहीं भी फेंक नहीं सकते। तो हमने क्या कर दिया, एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी, आपका विस्तारित उत्पादक जिम्मेदारी के अंतर्गत क्या कर दिया कि अब सारी चीजें जो हैं यहाँ पे वो मैनेज करेगा आपका इंदौर, है ना, कचरे से बचाने के लिए। तो ये आप रिलेट कैसे करेंगे कि हमारा जो रिसाइकलिंग है, रिसाइकलिंग हमें करना है सिंगल यूज प्लास्टिक। वैसे आपको भी पता है एक ही बार यूज हो रहा है सिंगल यूज प्लास्टिक, फिर उसको हम फेंक रहे हैं और वो बहुत बहुत ज्यादा लंबे टाइम तक क्या रहता है, अर्थ में रहता है, है ना, डिकम्पोज नहीं होता। तो ये आपको याद रखना है, इसके लिए इंदौर ने बहुत अच्छा कदम उठाया है क्योंकि इंदौर साफ सफाई में ध्यान देता है, इसलिए उसने सिंगल यूज प्लास्टिक को खत्म करने के लिए, रिसाइकिल करने के लिए ये काम किया है। ठीक है, तो याद रखिएगा ये शहरी निकाय, पहला शहरी निकाय है। इंदौर वैसे भी बहुत सारी चीजों में पहली पहली बार कदम उठा रहा है। स्पेशली अगर हम बात करें तो रिन्यूएबल जो चीजें हैं उन चीजों में, जैसे आपका सिंगल यूज प्लास्टिक है उसको रिसाइकिल करना है, ठीक है, तो याद रखिएगा साफ सफाई में काफी ध्यान दे रहा है। वाटर प्लस सिटी बन गया है आपका इंदौर। इंदौर नगर निगम द्वारा ग्रीन बॉन्ड किस क्षेत्र के लिए जारी किए गए हैं? For which sector have green bond been issued by Indore municipal corporation. आपको पता है कि ये आपका क्या है, देश का पहला, देश का पहला म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है, ठीक है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है आपका, नगर निगम है जिसने बॉन्ड जारी किए हैं, ग्रीन बॉन्ड जारी किए हैं और काफी अच्छा रिस्पॉन्स भी मिला इंदौर नगर निगम को ग्रीन बॉन्ड के लिए। तो ये किसके लिए किया है, ये तो आपने बहुत बार पढ़ा होगा कि ग्रीन बॉन्ड जारी किया, पहला देश का ऐसा नगर निगम इंदौर हो गया, लेकिन किस चीज के लिए जारी किया तो याद रखिएगा ये है आपके सौर ऊर्जा प्लांट के लिए कि यहाँ पे हम रिन्यूएबल एनर्जी जो है उसके लिए हमने यहाँ पे क्या किया है, बॉन्ड जारी किया है नगर निगम ने। तो ये कहाँ पे बनेगा, ये आपके खरगोन वाले नर्मदा नदी के किनारे खरगोन वाले इलाके में बनाया जाएगा, ठीक है। तो लिया इंदौर, मतलब जारी किया इंदौर नगर निगम में, लेकिन याद रखिएगा हम बना वहां पे खरगोन वाले इलाके में रहे, ठीक है। तो खरगोन वाले इलाके में हम सोलर ऊर्जा प्लांट, सोलर आपका जो पावर प्लांट है उसके लिए इंदौर ने ग्रीन बॉन्ड जो है वो जारी किया है। वैसे भी ग्रीन शब्द लगा हुआ है तो ग्रीन से आपको पता ही है कि ये किससे रिलेटेड होगा, रिन्यूएबल एनर्जी से, ठीक है। रिन्यूएबल एनर्जी जो आपकी नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत होते हैं उससे रिलेटेड होगा क्योंकि ग्रीन लगा हुआ है। तो यहाँ पे शिक्षा, स्वच्छ, आपका स्वच्छता, सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा। पवन ऊर्जा के लिए अभी आप इतना जल्दी तो जाएंगे नहीं कि इतना बड़ा कुछ काम किया होगा, तो हम अगर तुक्का भी मारते हैं तो आपको कहाँ पे जाना है, सौर ऊर्जा प्लांट में, ठीक है। वैसे भी मध्य प्रदेश में सौर ऊर्जा के लिए काफी ज्यादा क्या चल रहा है, काम चल रहा है। तो याद रखिएगा नगर निगम ने भी, इंदौर नगर निगम ने ग्रीन बॉन्ड जारी किए, ठीक है, ये याद रखिएगा। और किस चीज के लिए किए हैं आपके, सोलर ऊर्जा प्लांट के लिए। फिर हाल ही में मध्य प्रदेश के किस स्थान पर प्राकृतिक वाटरफॉल में आदि मानव के रहने के प्रमाण मिले हैं जो पंद्रह हजार साल पुराने हैं? Recently in which place of Madhya Pradesh evidence of habitation of primitive man has been found in natural waterfall which is 15,000 year old. अब आपको बताना है यहाँ से किस जगह पे ये था, मिला है अभी, है ना। ये भी आपका करंट का न्यूज है और मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताया था बांधवगढ़ एक याद रखना है आपको, बांधवगढ़ जो आपका नेशनल पार्क है उस वाले इलाके में भी हमें काफी सारी क्या मिली है, गुफाएं मिली हैं। तो लगातार ही खोज चल रही है अलग-अलग जगह पे। इसके अलावा मंदसौर में आपको मैंने एक रामघाट बताया था कल, ठीक है, रामघाट। तो ये पुरानी चीजें जो हैं आप रिलेट करते चलिएगा। नई चीजें आपको क्या ऐड करी हैं कि करनी है यहाँ पे कि ये जो पंद्रह हजार साल पुराना एविडेंस हमें मिला है कहाँ मिला है, ये मिला हमें सुल्तानगढ़ में। सुल्तानगढ़ है कहाँ पे, तो ये है आपके ग्वालियर में, ठीक है, ये है आपके ग्वालियर में। तो सुल्तान, जो हमारा सुल्तान है, सुल्तान जो है वो कहाँ पे है? ग्वाल। ग्वाल बालों को आप मान सकते हैं या तो ग्वाल बालों से रिलेट कर सकते हैं, ग्वालियर का आप गाली भी कर सकते हैं, ठीक है, जिससे चाहे उससे रिलेट कर दे कि हमारा सुल्तान गाली बहुत देता है। और उसे पंद्रह हजार साल पुराना एक क्या मिल गया, यहाँ पे प्राकृतिक वाटरफॉल में हमें शैल चित्र मिले हैं, ठीक है, आपको भी पता है शैल चित्र वगैरह बना के जाते थे हमारे आदि मानव, शैल चित्र वगैरह मिले हुए हैं। तो पंद्रह साल, पंद्रह हजार साल पुराने जो शैल चित्र मिले हैं वो सुल्तान के यहाँ मिले हैं, और सुल्तान के यहाँ कहाँ मिले हैं? ग्वालियर में। तो चाहे आप ग्वालियर पूरा का पूरा याद कर लें, है ना, इमेजिन कर लें मैप में कि ग्वालियर में हमें क्या मिला है, एक तो ग्वालियर में मिला है, एक इधर बांधवगढ़ में मिला है और एक इधर मंदसौर में मिला है, ठीक है। तो तीन हमें अभी स्थल मिले हैं जो करंट में अभी चल रहे हैं, तो आपको याद रखना है, ठीक है। राष्ट्रीय मीडिया संग्रहालय की स्थापना मध्य प्रदेश के किस जिले में की जाएगी? In which district of Madhya Pradesh will the national media museum be established? National media museum, ठीक है, तो याद रखिएगा यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, नेशनल मीडिया म्यूजियम, यहाँ पे हम एक नेशनल मीडिया म्यूजियम बना रहे हैं। इसके अलावा अगर हम पत्रकारिता की बात करें तो आपको पता ही है कि हमारे यहाँ एक माधव राव सप्रे पत्रकारिता संग्रहालय भी है, पत्रकारिता संग्रहालय, संग्रहालय ये बताइएगा कहाँ है, ठीक है। नेशनल म्यूजियम, मीडिया म्यूजियम ये कहाँ बना रहे हैं हम? ये बना रहे हैं हम भोपाल में, ठीक है, ये हम बना रहे हैं भोपाल में। आपको बताना है कि जो माधवराव सप्रे पत्रकारिता जर्नलिज्म से रिलेटेड जो आपका म्यूजियम है वो कहाँ पे है, ठीक है। इसके अलावा आपको पता है माखनलाल चतुर्वेदी, जो आपका माखनलाल चतुर्वेदी, चतुर्वेदी जो पत्रकारिता आपकी क्या है, पत्रकारिता यहाँ पे विश्वविद्यालय है, विश्वविद्यालय वो भी कहाँ पे है, तो वो भी आपके भोपाल में है, ठीक है, भोपाल में। और मीडिया की बात करें तो जैसे मीडिया का भी हम क्या बना रहे हैं, भोपाल में संग्रहालय बना रहे हैं। उसके अलावा जर्नलिज्म का मैंने बता ही दिया, माधवराव जो है यूनिवर्सिटी है, आपके माखनलाल यूनिवर्सिटी है, माधवराव सप्रे जो है वो पत्रकारिता का संग्रहालय है, ठीक है। और इसके अलावा अभी आपको पता है कि हमने ई स्पोर्ट्स जो है आपका, मतलब यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं हम, डिजिटल जितने भी ऑनलाइन गेम्स हैं उसकी बात, उसके लिए हमने अकादमी बना दी है। तो यहाँ पे सारी चीजें हम ऑनलाइन सोशल मीडिया इन चीजों को और ज्यादा प्रमोट कर रहे हैं, ठीक है, संग्रहालय बना के। तो आपका मीडिया जो है, मीडिया वैसे भी सबसे ज्यादा आपको कहाँ मिलेगी, इन आपके भोपाल में ही मिलेगी, क्योंकि भोपाल में सारे सीएम, सीएम हैं, मंत्री वगैरह हैं, तो यहाँ पे कुछ ना कुछ काम होता रहेगा, कुछ ना कुछ बयान होता रहेगा, इसलिए मीडिया कहाँ मिलेगी आपको, भोपाल में। इसलिए मीडिया संग्रहालय हम कहाँ बना रहे हैं, भोपाल में। फिर देश की पहली साइकोलॉजी साइंटिफिक लैब कहाँ स्थापित की जाएगी? Where will the country's first psychology scientific lab be establish. यहाँ पे याद रखिएगा साइकोलॉजी के लिए हम काफी ज्यादा काम कर रहे हैं, मेंटल हेल्थ के लिए काफी ज्यादा काम कर रहे हैं, तो यहाँ पे साइकोलॉजी साइंटिफिक लैब स्टार्ट कर रहे हैं हम कहाँ पे, ये याद रखिएगा, ये भी आपके कहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं हम, भोपाल में कर रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या रहेगी, ये याद रखिएगा, साइकोलॉजी से संबंधित ये एक लैब रहेगी, ठीक है, याद रखिएगा, ये सिर्फ लैब है साइकोलॉजी से संबंधित। लैब कहाँ बना रहे हैं हम, भोपाल में। तो भोपाल में जैसे मान लीजिए आसपास के जितने भी जिले हैं, अगर किसी को साइकोलॉजी से संबंधित कोई दिक्कत आती है तो हमारे यहाँ भोपाल में बीच में पड़ता है, क्योंकि तो वही लैब में सारे क्या आएंगे, रिपोर्ट्स वगैरह आएंगे, आप ऐसे इमेजिन कर सकते हैं, ठीक है। तो भोपाल में क्यों बनाए, क्योंकि बिल्कुल आपको बीच में पड़ेगा, सारे जिलों से वहां पे रिपोर्ट्स आ सकते हैं। तो हमारा जो साइकोलॉजी साइंटिफिक लैब है वो कहाँ बनाया जा रहा है, वो भोपाल में बनाया जा रहा है। फिर ओपी कोहली जिनका हाल ही में निधन हुआ का संबंध किस स्थान से था? OP Kohli who passed away recently was associated with which place? Surat, Delhi, Lucknow, Ahmedabad. तो अभी ओपी कोहली जी ये हमारे यहाँ के क्या थे, ओपी कोहली ये थे हमारे यहाँ के गवर्नर, और हमारे यहाँ पे मतलब ये मध्य प्रदेश के गवर्नर थे। उसके अलावा ये आपके गुजरात के भी गवर्नर थे, ठीक है, गुजरात के भी गवर्नर थे। और इन्हें मतलब काफी ज्यादा इंटरेस्ट था किन चीजों पे, पढ़ने लिखने में, तो ये दिल्ली यूनिवर्सिटी और अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटी में पढ़ाते भी थे। कहाँ से रिलेटेड है, याद रखिएगा, ये दिल्ली से रिलेटेड है, ठीक है। तो ये दिल्ली से रिलेटेड है और इन्होंने काफी अच्छा काम किया। फिर ये क्या करते हैं, ये मध्य प्रदेश के गवर्नर भी बनते हैं, गुजरात के भी गवर्नर बनते हैं। इसके अलावा इनकी बुक्स भी हैं, बुक्स एक है इनकी भक्ति काल के संतों की सामाजिक चेतना, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, भक्ति काल के संतों की सामाजिक चेतना। एक मिलेगी आपको शिक्षा नीति, ठीक है, एक मिलेगी आपको शिक्षा नीति। तो यहाँ पे ओपी कोहली जी जो हैं, एक तो पहली बात मध्य प्रदेश के गवर्नर थे, हाल ही में निधन हुआ इसलिए आपके करंट में बने हैं। उसके अलावा आपके अगर पूछा जाए कहाँ के और थे तो गुजरात के भी गवर्नर रह चुके हैं। उसके अलावा इन्होंने बुक्स लिखी है, क्योंकि ये काफी ज्यादा क्या थे, ये काफी ज्यादा शिक्षा वगैरह में ये इन्वॉल्व थे, है ना, प्रोफेसर थे, पढ़ाते थे यूनिवर्सिटीज में, इन्होंने बुक्स लिखी है। भक्ति काल के संतों की सामाजिक चेतना, ये इंपॉर्टेंट है, एक है आपकी शिक्षा नीति, तो याद रखिएगा, पूछ सकता है क्योंकि करंट में अभी चल रहा है। तो रिलेट कैसे करेंगे, क्योंकि भक्ति काल में जो संत थे वो साथ ही साथ में सामाजिक चेतना कैसे फैला रहे थे, इससे रिलेटेड उन्होंने बुक लिखी है, और शिक्षा से रिलेटेड लिखी है क्योंकि शिक्षा वो दे रहे थे तो शिक्षा नीति उन्होंने बताई है अपनी, ठीक है। ओपी कोहली जी थे कहाँ थे के, तो ये आपको याद रखना है, ये थे आपके दिल्ली के, ठीक है। वैसे भी विराट कोहली भी दिल्ली का ही है ना शायद, तो आप उससे भी रिलेट कर सकते हैं।
प्रकाश विज्ञान संग्रहालय की स्थापना कहाँ की गई है? Where has the light science museum been establish? तो यहाँ पे हम लाइट साइंस म्यूजियम की बात कर रहे हैं। अभी हमने किसकी बात की थी? मीडिया म्यूजियम की बात की है ना, संग्रहालय। अब हम लाइट साइंस की बात कर रहे हैं। लाइट साइंस कहाँ पे मिलेगा? मैनिट, आईआईटी इंदौर, आरआर कैट या डीएवीवी। याद रखिएगा ये मिलेगा आपको आरआर कैट में। Raja Ramanna centre for advance technology, ठीक है, तो याद रखिएगा ये है आपके राजा रमन्ना। वैसे भी करंट में काफी न्यूज आप आरआर कैट के बारे में पढ़ते रहते हैं। ये है सेंटर फॉर एडवांस टेक्नोलॉजी और ये काफी ज्यादा टेक्नोलॉजी में क्या कर रही है, फोकस करती है, ठीक है, और बड़े अच्छे अच्छे मतलब यहाँ पे इन्वेंशन होते रहते हैं। तो याद रखिएगा कहाँ पे मिलेगा, ये आपको मिलेगा इंदौर में। तो आर आर कैट याद रखिएगा, ये आपका जो फेमस संस्थान है, मुख्य संस्थान भारत के, उसमें भी आपका आर आर कैट के बारे में पढ़ना रहता है। साइंस वाला सेक्शन है वहां पे ऐड हुआ है, तो ये याद रखिएगा ये आपके किससे रिलेटेड हो जाएगा, एक तो करंट से रिलेटेड हो जाएगा, तो करंट से रिलेटेड हो गया आपका लाइट साइंस म्यूजियम। उसके अलावा आपके किससे रिलेटेड हो जाएगा, ये रिलेटेड हो जाएगा यूनिट सेवन से, ठीक है। यूनिट सेवन में जो आपके संस्थान पूछे हुए हैं, भारत के प्रमुख जो संस्थान है, फेमस सेंटर्स जो है, इंस्टीट्यूट्स, ठीक है, याद रखिएगा। आर आर कैट मिलेगा कहाँ आपको, तो ये मिलेगा इंदौर में। निर्मला बुच, इनका हाल ही में निधन हुआ, किस मुख्यमंत्री के समय में मुख्य सचिव रही हैं? Nirmala Buch who passed away recently was the chief secretary during the tenure of which chief minister? ये तो आप बार बार पढ़ते हैं कि जो हमारी निर्मला जी हैं, निर्मला बुच जी जी हैं, ये क्या थी, ये प्रथम महिला सचिव थी मध्य प्रदेश की, ठीक है, प्रथम महिला सचिव कब, मध्य प्रदेश की। अब ये क्वेश्चन मैंने पूछा है कि ये किसके समय में थी, मतलब किस मुख्यमंत्री के समय में थी हमारी निर्मला बुच जी? दिग्विजय सिंह, अर्जुन सिंह, सुंदरलाल पटवा या बाबूलाल गौर। तो याद रखिएगा ये सुंदरलाल पटवा जी के टाइम पे थी, ठीक है, लगभग आपके 1991 से 1993 तक। तो ये, ये इस टाइम पे सुंदरलाल पटवा जी के टाइम पे थी। ईयर नहीं पूछेगा, बस आप याद रखिएगा कि सुंदरलाल, सुंदरलाल जो थे निर्मला बूच उनके टाइम पे थी, ठीक है। तो सुंदरलाल पटवा के टाइम पे हमारी थी निर्मला बूच, मध्य प्रदेश की पहली महिला सचिव, है ना, याद रखिएगा। और इनका हाल ही में निधन हुआ है, इसलिए ये जरूरी हो जाती हैं, मतलब क्वेश्चन इनसे पूछा जा सकता है, इसलिए याद रखिएगा। मध्य प्रदेश के किस जिले में पहला गिर प्रोजेक्ट शुरू किया गया है? In which district of Madhya Pradesh the first Gir project been started? अब याद रखना ये गिर प्रोजेक्ट जो है रिलेटेड किससे है, ये आपके गिर गाय से रिलेटेड है, है ना, और किसी को दिमाग में लाना नहीं है। मैं यहाँ पे और कुछ बोल भी नहीं रही हूँ जिससे आपके दिमाग में वो चीज आए भी नहीं। आपको सिर्फ और सिर्फ फोकस करना है किस पे, गिर प्रोजेक्ट, मतलब यहाँ पे हम गिर गायों की बातें कर रहे हैं। यहाँ पे गिर गाय जो है किससे, आपके कहाँ की है, ये है गुजरात की। तो यहाँ पे हम जो आपकी गिर जो है प्रजाति, उससे रिलेटेड जो गाय हैं उनको लाने वाले हैं मध्य प्रदेश में गिर प्रोजेक्ट के अंतर्गत। कहाँ पे, मंदसौर में, ठीक है। मंदसौर का हम मंद बनाते हैं, तो जो आपके जो मंद लोग हैं, मंदसौर का हमने बोल दिया कि जो मंद लोग हैं वो क्या कर रहे हैं, हमने उनको और कोई कठिन काम नहीं दिया, हमने बोला कि भाई हमें गिर प्रोजेक्ट बनाते हैं जिसमें गिर गायों को लाया जाएगा, आप उन्हीं को संभालो। तो इनके लिए हमने क्या कर दिया, एक गिर प्रोजेक्ट चला दिया जिससे अपना गुजारा वो चला पाए, ठीक है। तो मंदसौर से याद रखना है आपको। अब ये मंदसौर वाले नहीं बोलने लग जाएंगे कि हम मंद नहीं है, है ना, सिर्फ रिलेट करने के लिए है। मंदसौर जो है, तो मंद लोग जो है वो हमने उनके लिए क्या कर दिया, गिर प्रोजेक्ट स्टार्ट कर दिया जिससे वो अपना पालन पोषण कर पाए। जिससे यहाँ पे क्या है, गुजरात से कुछ गिर गायें जो हैं लाई जाएंगी इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत मंदसौर वाले इलाके में, ठीक है। फिर एशिया की सबसे बड़ी आईएससी प्रमाणित स्पोर्ट्स क्लाइंबिंग वॉल कहाँ बनाई जा रही है, where is the Asia largest, याद रखिएगा एशिया की largest ISC certified sports climbing wall being built, Tikamgarh, Shahdol, Gwalior, Jabalpur. याद रखिएगा ये आपको मिलेगी शहडोल में, ठीक है, बिल्कुल अलग सा शहडोल में आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे आईएससी प्रमाणित है आपकी क्लाइंबिंग वॉल। तो हम जब क्लाइंबिंग वॉल चढ़ते हैं, जैसे मान लीजिए सीधी है, यहाँ पे बीच बीच में पत्थर लगे हुए हैं, तो जब हम क्लाइंबिंग वॉल चढ़ते हैं तो सीधी बात है क्या होता है, हम बहुत डोल डोल के चढ़ते हैं, है ना। तो शहडोल का हम क्या बना लेंगे, डोल, तो हम काफी डोल डोल के चढ़ते हैं किसमें, क्लाइंबिंग वॉल में, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्लाइंबिंग वॉल, एशिया की लार्जेस्ट आईएससी प्रमाणित स्पोर्ट्स क्लाइंबिंग वॉल, ठीक है। आपके कहाँ बन रही है, शहडोल जिले में। जैसे मतलब अगर आप देखेंगे तो आपको लगेगा नहीं कि शहडोल में ऐसी हम कोई एशिया की लार्जेस्ट चीज बना रहे होंगे, लेकिन याद रखिएगा हम डोल डोल के कहाँ कर चढ़ रहे हैं, क्लाइंबिंग वॉल कर रहे हैं डोल डोल के, तो ये हो जाएगा आपका शहडोल में स्थित है, ठीक है। MP craft art of the heart आयोजन का आयोजन कहाँ किया गया था, where was MP craft art of the heart organised, Bhopal, Indore, Ujjain, Jabalpur. तो याद रखिएगा MP craft art of the heart ये हुआ था इंदौर में। अब देखिए आर्ट से रिलेटेड और भी बहुत सारे होंगे, लेकिन आपको ये पूरा याद रखना है कि MP craft heart of the art of the heart ये कहाँ पे हुआ था, तो ये हुआ था आपके इंदौर में। इंदौर में मतलब हम यहाँ पे साफ सफाई के साथ साथ, साफ सफाई है, ग्रीन बॉन्ड हमने पढ़ा है ना, इन सारी चीजों के साथ साथ क्या कर रहे हैं हम, आर्ट एंड क्राफ्ट को भी क्या कर रहे हैं, बढ़ावा दे रहे हैं। क्राफ्ट क्या करता है, यह आपका कला जो भी है, तो आपकी क्राफ्ट जो है आपके कहाँ से निकलती है, दिल से निकलती है, हार्ट से निकलती है ना, हार्ट का कला है वो। तो एमपी क्राफ्ट, क्राफ्ट जो है वो आपकी किसकी है, हार्ट की कला है, आर्ट ऑफ द हार्ट. तो इंदौर वाले जो है काफी अच्छे क्या है, क्राफ्टमैन है या काफी अच्छी कलाएँ जानते हैं। तो इंदौर में जो अगर हम देखें क्राफ्ट, तो इंदौर में क्राफ्ट बहुत अच्छा अच्छा बनाया जाता है। आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं, ठीक है, सारे दिल से बनाते हैं इसलिए और ज्यादा अच्छा होता है, तो आर्ट ऑफ द हार्ट है, ठीक है। तो ऐसा दिल से बनाते हैं इसलिए आपके इंदौर में क्या है, क्राफ्ट के लिए काफी अच्छा यहाँ पे माहौल है। तो एमपी क्राफ्ट कहाँ पे हुआ था, ये हुआ था आपके इंदौर में। मैं इतनी बार इसलिए भी बता रही हूँ घुमा फिरा के क्योंकि आपको याद रहे, आप इमेजिन कर लें, चाहे तो मैप से ही इमेजिन कर लें कि अगर क्राफ्ट की बात करनी है तो इंदौर वाले इलाके में करनी है, ठीक है। जल की बात करनी है, जल हमारा जो विजन था दो हज़ार सैंतालीस वो भोपाल में था, भोपाल के झीलों को आपको इमेजिन करना है। तो जैसे आप ऐसे इमेजिन करेंगे, अगर आप क्लाइंबिंग की बात करें कि हम क्लाइंब कर रहे हैं स्पोर्ट्स वॉल, कहाँ कर रहे हैं, डोल डोल के कर रहे हैं, शहडोल में कर रहे हैं। तो ऐसे आपको गिर प्रोजेक्ट, क्योंकि मंद लोग हैं उनको हमने गाय दे दी कि आप अपना काम देखो, आर्थिक व्यवस्था देखो, तो हमने किसको दिया, मंदसौर को दिया। तो इसलिए अलग-अलग चीजें जो हैं जो कि कंफ्यूजिंग हो सकती हैं जब आप एक साथ पढ़ेंगे तो याद करना जरूरी हो जाता है किसी न किसी ट्रिक के माध्यम से या रिलेट करके, ठीक है। अगर आपको सारी चीजें मेरी समझ में आती हैं, अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, और लाइक तो बिल्कुल कर ही दीजिएगा बिना भूले, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा विश्वविद्यालय प्रदेश का पहला ग्रीन विश्वविद्यालय होगा जो 100% सोलर प्लांट के माध्यम से बिजली उत्पन्न करेगा? Which of the following university will be the first green university? याद रखिएगा ग्रीन की बात कर रहे हैं। In the state which will generate electricity through 100% solar plant. तो हमने सोलर पैनल लगा दिए हैं, उसके थ्रू जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी यूज हो रही है तो 100% हम किससे यूज कर रहे हैं, वही सोलर प्लांट वाली एनर्जी यूज कर रहे हैं। तो हम, हमने क्या बना दिया, ग्रीन यूनिवर्सिटी बना दी। तो हमारे यहाँ मध्य प्रदेश में एक बन चुका है ग्रीन विश्वविद्यालय या ग्रीन यूनिवर्सिटी। कौन सा है? दुर्गावती, देवी अहिल्याबाई, विक्रम या बरकतुल्ला। याद रखिएगा ये है आपका विक्रम विश्वविद्यालय। कहाँ मिलेगा? ये मिलेगा आपको उज्जैन में। तो हमारा जो विक्रम है, विक्रम का दिमाग बहुत चलता है इन सारी चीजों में। तो विक्रम ने क्या किया है, सोलर पैनल लगा दिया पूरे यूनिवर्सिटी में, जिससे बिजली जो उत्पन्न हो आपके सोलर पैनल से हो और हमें ग्रीन एनर्जी प्राप्त हो, ठीक है। तो ये आपकी ग्रीन यूनिवर्सिटी बन गई है, विक्रम यूनिवर्सिटी उज्जैन। ये क्वेश्चन याद रखिएगा।
ठीक है। और इसके अलावा मैंने आपको क्या बताया कि जो आपका इंदौर का बॉन्ड जारी किया है, ग्रीन बॉन्ड, वो किससे रिलेटेड है? वो भी आपके सोलर प्लांट से ही रिलेटेड है। तो याद रखिएगा ये आपके क्वेश्चन दोनों करंट के हो गए। और यहाँ पे विक्रम यूनिवर्सिटी इंदौर, जिसने 100% जो अपने यहाँ की इलेक्ट्रिसिटी है उसको सोलर पावर के थ्रू क्या किया है, चेंज कर दिया है, ठीक है। आई होप आपको सारी चीजें अच्छे समझ में आई हो। कोई भी डाउट है तो आप कॉल या मैसेज या कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।